Hello aspirants, welcome back to MP exam Wallah। और आज जो मैं है लाइव सेशन में आई हूँ, क्योंकि काफ़ी दिनों से मैंने लाइव सेशंस नहीं लिए थे और आप लोगों की डिमांड थी कि मैम बहुत हो गया, अब रिकॉर्डिंग सेशन सब लाइव आइए, हमें आपसे इंटरेक्ट भी करना है। तो इसीलिए आज आपके लिए ये लाइव सेशन में लेके आई हूँ, वो भी MCQ का। क्यों? क्योंकि MCQ जो है, जब भी हम प्रीलिम्स के लिए पढ़ाई करते हैं, चाहे कोई भी प्रीलिम्स एग्जामिनेशन हो या वन डे एग्जामिनेशन हो, उसके लिए हमें कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए, जैसे कि हमें सारे फैक्ट्स याद होने चाहिए, यस और नो। उसके बाद फैक्ट्स याद हो तो हो, ठीक है, उसका एनालिसिस हम कैसे करेंगे, उसके लिए MCQ प्रैक्टिस जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए आप लोगों के लिए आज मैं यहाँ पे MCQ सेशन को लेके आई हूँ और MCQ को आज हम डिस्कस करने वाले हैं रिलेटेड टू history, है ना। तो वैसे आज तो इंडिया पाकिस्तान का मैच है, मुझे पता है आधे से ज़्यादा बच्चे जो है पढ़ाई में कम इंटरेस्ट होता है उनका, इंडिया पाकिस्तान मैच को देखने में ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है। तो इंडिया पाकिस्तान का मैच देखने चले गए होंगे अच्छे से, मुझे पता है। इंडिया पाकिस्तान मतलब कि मैच होना मतलब कि जिसको इंटरेस्ट नहीं भी होता है ना वो भी देखने जाता है, मालूम है कि नहीं आपको। जैसे मुझे क्रिकेट में उतना इंटरेस्ट नहीं है, बट इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है तो मुझे भी इंटरेस्ट आने लगता है कि हाँ देखना है भाई, कौन जीतेगा कौन हारेगा। यस और नो। It's Kaju, good afternoon ma'am, good afternoon Kaju. चलो ठीक है, तो बातचीत वगैरह तो हो गई। अब यहाँ पे जो है हम डायरेक्टली सेशन को स्टार्ट करते हैं और डायरेक्टली हम आते हैं कि भाई आ, आपका जो बेसिकली अगर हम बात करेंगे कि आ, क्या आज हम पढ़ने वाले हैं ना, टॉपिक्स टू बी कवर्ड। देखो क्या होता है कि आ, सफलता मिले या ना मिले, सफलता मिले या ना मिले ये तो अलग बात है, बट आप कोशिश भी ना करो ये तो बहुत गलत बात है। इसलिए आज आप लोगों को कोशिश करनी है। कुछ कुछ क्वेश्चन जो हैं, ऑल्दो अभी आक्रोश, आक्रोश बैच में मेरी क्लासेस नहीं लग रही है, तो history के हो सकता है कई सारे बच्चों से कुछ कुछ क्वेश्चन ना बने, बट आज आपको कोशिश करनी है। क्यों? क्योंकि सफलता मिले ना मिले या ना मिले ये तो अलग बात है, बट हम कोशिश भी ना करें ये तो बहुत बहुत ज़्यादा गलत बात है। तो आज आप लोगों को यहाँ पे कोशिश करनी है। Okay, so topics to be covered में today we are going to discuss, black pen हो गया यहाँ पे चूज, आगे चलते हैं। तो टॉपिक्स टू बी कवर्ड में आज हम MCQ को डिस्कस करने वाले हैं। किसको डिस्कस करने वाले हैं? MCQ को डिस्कस करने वाले हैं रिलेटेड टू history. और यहाँ पे जनरली आज हम पढ़ने वाले हैं Unit 2 को। किसको पढ़ने वाले हैं? Unit 2 को पढ़ने वाले हैं। समझ में आया कि नहीं? चलो आगे चलते हैं। अब यहाँ पे डायरेक्टली हम क्वेश्चंस पाएंगे भाई, टाइम वेस्ट नहीं करना है, time is precious not only for you but also for me, right. तो चलो जल्दी से यहाँ पे हम देखेंगे। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, आपको बताना है इनमें से कौन सा जो पेयर है वो यहाँ पे गलत है, है ना। Which of the following pair is not correctly match, है ना। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है।
आई थिंक ये वाला पेन तो बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इससे कर लेते हैं ना। तो यहाँ Servants of India Society, Gopal Krishna Gokhale, then Social Service League J P Narayan, then Tattvabodhini Sabha Devendra Nath Tagore, then Poona Seva Sadan Ramabai Ranade. जल्दी से मुझे बता दो इसमें से सही आंसर क्या होगा। इट, uh, एक कोई बच्चा पूछ रहा है मैम जो आपने विद्रोह में डेट बताई थी वो मेरी बुक से मैच नहीं कर रही है, तो मैं कौन सा सही मानूं? देखो विद्रोह में मैं आपको बताऊं जो डेट है ना थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाती है। MPPSC ने भी पिछली बार एक बार इससे क्वेश्चन पूछा था और ईयर के कारण ही ईयर के कारण ही उस क्वेश्चन को डिलीट कर दिया था, क्योंकि history है तो कभी कभी कुछ चीज़ों में डिफरेंस आ जाता है। हालांकि आप ऑथेंटिसिटी के लिए कोई ऑफिशियल साइट को विजिट कर लेना, उसमें एक बार देख लेना, है ना। तो जो भी ऑफिशियल साइट पर जो सही लिखा हो उसको आप लोग मान लेना, ठीक है। चलो तो यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर आ गया है, that is Social Service League जो है बिल्कुल इसका सही आंसर है। सोशल सर्विस लीग की अगर मैं बात करूंगी तो सोशल सर्विस लीग जो है वो नारायण मल्हार जोशी ने फाउंड की थी। किसने फाउंड की थी? नारायण मल्हार मल्हार जोशी, है ना। काफी सारे बच्चे ये भी कहते हैं मैम आप बहुत तेज पढ़ाती हो, बहुत तेज, मतलब हमें आपकी जो आपकी जो क्लास है ना उसको भाई इंटू करके नहीं देखना पड़ता, बल्कि रिड्यूस करके देखना पड़ता है। सो नारायण मल्हार जोशी जो हैं, नारायण मल्हार जोशी, इन्होंने सोशल सर्विस लीग को फाउंड किया था, इसलिए JP Narayan that is Jayaprakash Narayan जो है ये आपका गलत आंसर हो जाएगा। जयप्रकाश नारायण की मैं बात करूंगी तो ये एक बेसिकली इन्होंने क्या लेके आए थे, आप सभी को पता है, ये संपूर्ण क्रांति लेके आए थे, यस और नो, ये आपको पता होना चाहिए। तो ये और बेसिकली स्टॉन्च सोशलिस्ट भी थे, कौन? जयप्रकाश नारायण, है ना, ठीक है। और इनको उपाधि भी मिली थी लोकनायक की, लोकनायक जयप्रकाश नारायण। तो कभी प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ रहा है कि भाई इन निम्नलिखित में से किसे लोकनायक की उपाधि मिली थी, तो वो आपके कौन हो जाएंगे? जयप्रकाश नारायण। फिर आपको पता है Servants of India Society, Servants of India Society Gopal Krishna Gokhale ने फाउंड की थी, जो कि गोपाल कृष्ण गोखले पॉलिटिकल गुरु भी हैं महात्मा गांधी के, यस और नो। और यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे आप मैं आपको बताऊं कब फाउंड की थी तो इसका ईयर इंपॉर्टेंट है, ईयर सबके इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, बट गोपाल कृष्ण गोखले का जो ईयर है 1905 वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ना, तो इसको आप पढ़ लेना। मैम आपकी क्लास बहुत अच्छी लगती है, थैंक यू मैम, आप लाइव स्टार्ट कर दिया करो, आपकी क्लास बहुत अच्छी लगती है, ठीक है ठीक है, मैं कोशिश करूंगी तो मैं बिल्कुल लाइव क्लास आप लोगों के लिए लेके आऊंगी, है ना। तत्वबोधिनी सभा जो है वो 1839 में स्टैब्लिश की गई थी, देवेंद्र नाथ टैगोर ने की थी। और पूना सेवा सदन जो है वो रमाबाई राने रानाडे राने रानाडे का ही है, तो ये जो है ये आपका जो है ये सही है, इसमें से ऑप्शन नंबर बी जो है वो गलत ऑप्शन है। समझ में आ गया कि नहीं? चलो आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, पूछा गया है Who gave the spiritual form to the Brahma Samaj founded by Raja Ram Mohan Roy? Raja Ram Mohan Roy द्वारा 1828 ईस्वी में स्थापित ब्रह्म समाज को आध्यात्मिक स्वरूप किसने प्रदान किया था? अब मुझे आप जल्दी से बताएंगे कि यहाँ पे बात हो रही है राजा राम मोहन रॉय द्वारा 1828 में स्थापित ब्रह्म समाज। आप सभी को पता है ब्रह्म समाज बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्रह्म समाज जो है इसकी स्थापना कब हुई थी, इसको याद रख लेना, किसने की थी, अ, किसने की थी भाई, राजा राम मोहन रॉय ने, ये भी याद रखना है। तो इसको पूछा गया कि भाई स्पिरिचुअल फॉर्म किसने दिया था, स्पिरिचुअल फॉर्म किसने दिया था? दिलीप कुमार कह रहा है मैम ए, केशव चंद्र, देवेंद्र नाथ टैगोर, द्वारकानाथ टैगोर, आत्मा रंग पांडुरंग। जल्दी से बता दो मुझे। ए आंसर, सब लोग यहाँ पे ए आंसर दे रहे हैं, बट इसका जो सही आंसर है बच्चों वो है देवेंद्र नाथ टैगोर। देवेंद्र नाथ टैगोर ने इसको ना एक स्पिरिचुअल फॉर्म दिया था। बेसिकली मैं बात करूंगी ब्रह्म समाज की, तो आप सबको पता है ब्रह्म समाज का काम क्या था, आइडल वर्शिप को हटाना, यस और नो, ये काम था इसका, है ना। और साथ साथ में क्या था, मोनोथीज्म को प्रमोट करना, सती जैसी प्रथाओं को खत्म करना, विडो रीमैरिज को प्रमोट करना, इन्फेंटिसाइड को खत्म करना, जितने भी सोशल इवल्स जो उस टाइम पे सोसाइटी में चल रहे थे, समाज में चल रहे थे, उन सबको खत्म करने का काम किसका था, तो ये किसका था, राजा राम मोहन रॉय के ब्रह्म समाज का। बट इसमें, अ, जब रा-, राजा राम मोहन रॉय के बाद जब इसको किसने ज्वाइन किया था, देवेंद्र नाथ टैगोर ने ज्वाइन किया था, तो इन्होंने एक आध्यात्मिक रूप दे दिया था किसको, ब्रह्म समाज को। हालांकि देवेंद्र नाथ टैगोर की तत्व बोधिनी सभा अलग है, वो आपको अलग से याद रखनी है, है ना। फिर बाद में इसको केशव चंद्र सेन ने भी ज्वाइन किया था, केशव चंद्र सेन ने भी ज्वाइन किया था, यस और नो। लेकिन केशव चंद्र सेन जो है वो बहुत ज्यादा, अ, he was very ahead of time ऐसा कहते हैं। इन्होंने इंटरकास्ट मैरिज को बहुत, बहुत प्रमोट किया था। केशव चंद्र सेन जो है वो इंटरकास्ट मैरिज को प्रमोट करते थे भाई, इसलिए कहते थे कि ये समय से भी ज्यादा आगे चलते हैं। क्यों? क्योंकि समय से आगे ज्यादा क्यों? क्योंकि उस समय, समय में उस, जब हम उस समय की बात करें तो उस टाइम पे इंटर, इंटरकास्ट मैरिज की बात होती थी क्या? नहीं होती थी। होती थी क्या? नहीं होती थी। लेकिन आज अगर मैं बात करूंगी तो आज इंटरकास्ट मैरिज हो रही है, इंटर रिलीजन मैरिज हो रही है, लव मैरिज हो रही है, तो सोसाइटी के नॉर्म सब चेंज हो गए हैं। तो अभी के जो नॉर्म्स हैं उन्होंने वो कई सालों पहले ऑलरेडी दे दिए थे। लेकिन सबसे बड़ी गलती केशव चंद्र सेन ने ये कर दी थी कि भाई खुद की 11 साल की बेटी की शादी जो है कूर, अ, कूर बरार के जो, अ, राजा थे ना उनसे करा दी। मतलब खुद जो है बड़ी बड़ी बातें करते थे, नाम बड़े और दर्शन छोटे वाली बात करते थे केशव चंद्र सेन, ठीक है। तो ये आपका केशव चंद्र सेन हो गया, है ना। द्वारकानाथ टैगोर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आत्मा रंग पांडुरंग, ये सारे के सारे सोशो रिलीजियस रिफॉर्म से इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को मैंने सोशो रिलीजियस रिफॉर्म की अलग से एक पी-, अ, वो क्लास बनाई थी, उसको जरूर देख लेना क्वेश्चन, क्योंकि इस वाले पार्ट से जो है बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं।
आगे चलते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाई पूछा जा रहा है जब गांधी इरविन पैक्ट हुआ था तो उसमें मीडिएटर का रोल जो है वो किसने यहाँ पे प्ले किया था? सीधी सी बात है, है ना, गांधी इरविन समझौते में किसने मध्यस्थता की भूमि अदा की थी, ये बताना है आपको किसने की थी, है ना। Who played the role of mediator in the Gandhi Irwin pact? Gandhi Irwin pact में मीडिएटर का जो काम है वो किसने किया था? तो जल्दी से आप मुझे बता दो, ऑप्शंस आपके सामने गिवन है, तेज बहादुर सप्रू और यहाँ पे Jayakar, Annie Besant and Bal Gangadhar Tilak, Sarojini Naidu and Tej Bahadur Sapru, Jayakar and Sarojini Naidu. जल्दी से मुझे बता दो, यस yes, फटाफट मुझे इसका आंसर बता दो, क्या आंसर होगा? तेज बहादुर सप्रू जयकर होगा, Annie Besant and Bal Gangadhar Tilak, Sarojini Naidu, Tej Bahadur Sapru, या फिर Jayakar and Sarojini Naidu. What would be the right answer of this option? Option number B, Annie Besant and Bal Gangadhar Tilak Diksha. गलत है आंसर। क्यों? बाल गंगाधर तिलक की तो भाई मृत्यु ही हो गई थी, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बीस में ही इनकी मृत्यु हो गई थी। गांधी इरविन पैक्ट हुआ था आपका 5 मार्च 1931। कब हुआ था आपका ये? 5 मार्च 1931 में हुआ था। तो ये आंसर नहीं हो सकता है, ये आंसर नहीं होगा। यस, जल्दी से मुझे बताओ इसका सही आंसर क्या होगा, फटाफट दिमाग लगा लो और जल्दी से मुझे बता दो। इसका जो सही आंसर है that is Tej Bahadur Sapru and M R Jayakar. ये ए आंसर बिल्कुल, दिलीप एंड घनश्याम बिल्कुल ए जो आंसर है Tej Bahadur Sapru and Jayakar, this is the right answer. क्यों? क्योंकि जब आपका गांधी इरविन पैक्ट हुआ था तो बेसिकली जब आपकी, मैं बोलूंगी जब आपकी फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी, तो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के टाइम पे जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट सविज्ञा सविनय अवज्ञा आंदोलन जब आपका चल रहा था तो उस टाइम पे कई सारे लीडर्स को अरेस्ट कर लिया गया था, और क्योंकि अरेस्ट कर लिया गया था तो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस के नेता नहीं पहुंच पाए थे और इसीलिए कांग्रेस ने उसको पूरी तरीके से बॉयकॉट किया था। उस टाइम पे यहाँ के वाइसरॉय हुआ करते थे कौन? आपके लॉर्ड इरविन। और इसीलिए लॉर्ड इरविन ने गांधी जी के साथ यहाँ पे क्या किया था, एक समझौता जो है उसको साइन किया था कि अब आपको second round table conference attend करनी है, सविज्ञा सॉरी सविनय अवज्ञा आंदोलन, civil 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 disobedience movement को खत्म करना है। और गांधी जी इन रिटर्न क्या चाहते थे कि हमारे जो भी लीडर्स जो जेल में बंद हैं उनको आप लोग क्या कर दो, बेसिकली छुड़वा दो, है ना। तो ये सारी की सारी बातें हैं जो कि गांधी इरविन पैक्ट में हुई थी, और भी कई सारी समझौते पे साइन किया गया था। तो ये जो है इसमें मीडिएटर कौन बना था भाई, मीडिएटर कौन बना था, ये क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा जाता है। Tej Bahadur Sapru and M R Jayakar. और इसी इसी इवेंट में, इसी गांधी इरविन पैक्ट में जो हमारी सरोजनी नायडू जी हैं, जो सरोजनी नायडू हैं, सरोजनी नायडू ने यहाँ पर जो गांधी और इरविन है, गांधी इरविन दोनों को दो महात्मा कह के पुकारा था, है ना। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किसने गांधी और इरविन को दो महात्मा कहकर पुकारा है? तो right answer would be Sarojini Naidu. ऐसा भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है ना। एनी बेसेंट तो है, बाद में उन्नीस सौ उन्नीस उन्नीस सौ उन्नीस का जब मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट आया था तो प्रो ब्रिटिशर्स बन गई थी, तो ये तो मीडिएटर बनेंगी नहीं। तो इस तरीके से आप ऑप्शन को एलिमिनेट भी कर सकते हो, समझ में आया कि नहीं? चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है which of the following dynasty does not belong to the Kashmir. Kashmir से इनमें से कौन सी डायनेस्टी बिलोंग नहीं करती? जल्दी से मुझे बता दो। ऑप्शन है कारकोट, उत्पल, पाल और लोहार। जल्दी से मुझे बता दो कौन सी डायनेस्टी इनमें से कश्मीर से बिलोंग नहीं करती है। कश्मीर का जो इतिहास है वो हमें कल्हण की, कल्हण की जो राज तरंगिनी है, राज तरंगिनी, कल्हण की जो राज तरंगिनी है उससे हमें इसके बारे में जानकारी मिलती है। कल्हण की जो राज तरंगिनी है कश्मीर के इतिहास के बारे में। अभी आपको जल्दी से मुझे बताना है कि कारकोट, उत्पल, पाल और लोहार कैसे यहाँ पे हमें यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा एक वंश कश्मीर राजवंशों से संबंधित नहीं है, है ना। यस, आंसर आ चुका है सी, अंजू सी, ठीक है, गोविंद, काजू C, C C, very good. इसका जो सही आंसर है that is Pal dynasty, क्योंकि आप सभी को पता है पाल डायनेस्टी कहाँ की थी? बंगाल की थी, यहाँ की थी ही नहीं। अगर मैं बात करूंगी कारकोट डायनेस्टी का तो इसका फाउंडर कौन था? फाउंडर भी प्रीलिम्स में पूछा जाता है, तो फाउंडर कौन था? दुर्लभ वर्धन। क्या नाम है? दुर्लभ वर्धन, ठीक है। इसकी क्या हो रही है? दुर्लभ वर्धन। कारकोट की डायनेस्टी की मैं बात करूंगी तो कारकोट डायनेस्टी का फाउंडर हो गया दुर्लभ वर्धन, है ना। उत्पल की बात करूंगी तो उत्पल का यहाँ पे फाउंडर कौन हो जाएगा भाई? उत्पल का फाउंडर हो जाएगा अवंती वर्मन। अवंती वर्मन। हिंदी में इसलिए लिख रही हूँ भाई, सबसे ज्यादा शिकायत ना मेरी क्लास में हिंदी मीडियम वाले बच्चों की आती है कि मैम हिंदी में पढ़ाओ, हिंदी में पढ़ाओ। एक्चुअली मेरा मीडियम इंग्लिश है, तो क्या होता है कि मेरा मीडियम इंग्लिश है बट मैं कोशिश करती हूँ आपको हिंदी में पढ़ाने की, तो जो आदत में इंग्लिश रही है वो तो जा नहीं सकती ना, तो कभी-कभी इंग्लिश भी आ जाती है, इसलिए मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, हिंदी में लिख देती हूँ भाई, कि कम से कम हिंदी आप लोगों को जो है वो प्रॉब्लम ना आ जाए, है ना। और लोहार वंश की बात करूंगी तो इसके जो फाउंडर थे वो थे संग्राम शाह। संग्राम शाह, ये आपको पता होना चाहिए ना। लोहार वंश के कौन थे? संग्राम शाह। और अगर मैं बात करूंगी उत्पल वंश की, अवंती वर्मन थे, और इसी उत्पल वंश की इंपॉर्टेंट एक और रानी थी जिनका नाम था रानी दिद्दा, लंगड़ी थी एक पैर से, है ना। उसके बाद भी भाई इन्होंने इतने सारे लोगों को मरवा दिया था, इतने सारे लोगों को मतलब खुद गद्दी पे बैठने के लिए इन्होंने ऐसी ऐसी एक्टिविटीज की थी जो शायद मेंस भी ना करें, है ना। और उसके बाद ये गद्दी पे बैठी हुई थी और शासन चलाती थी। तो विमेन एम्पावरमेंट का आप अंदाजा देख रहे हो, इतिहास में कई सारे लोग ऐसे ऐसे आए जिनके बारे में कहानियां सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। सो, ये आपको मैंने जस्ट इसके फाउंडर बता दिए क्योंकि ये बहुत ज्यादा आपके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। चलो आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, where is the mention of Kayastha found for the first time. Kayastha जो शब्द है, कायस्थ आप सभी को पता है जनरली जो श्रीवास्तव लोग होते हैं, आप में से हो सकता है कई सारे लोग श्रीवास्तव हों, तो कायस्थ जो शब्द है वो श्रीवास्तव लोगों के लिए इस्तेमाल होता है। तो आप लोगों को यहाँ पे बताना है कि पहली बार हमें यहाँ पे कब देखने को मिला, मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति, बृहस्पति या फिर नन ऑफ दीज। जल्दी से मुझे बता दो, हाँ जल्दी से मुझे बता दो फटाफट। Where is mention of Kayastha found for the first time? First time जल्दी से हम बता दो कि कहाँ पे मिला हुआ है mention for the mention of Kayastha found for the first time. पहली बार हमें कायस्थ शब्द के बारे में जानकारी कहाँ से मिली हुई है? आया आंसर की नहीं? मनुस्मृति से मिली है, याज्ञवल्क्य स्मृति से मिली है, बृहस्पति स्मृति से मिली है, या none of the above? D D Shutibdi कह रही है मैम कोई भी नहीं है आंसर। शुतिब्दी लगता पढ़ के नहीं आई है, क्यों शुतिब्दी त्रिपाठी? बी बी बिल्कुल इसका सही आंसर है Yajnavalkya Smriti. Yajnavalkya Smriti is the right answer. और अगर मैं मनुस्मृति की बात करूंगी तो मनुस्मृति को जलाने की बात किसने की थी आप मुझे बताएंगे, कमेंट करके बताएंगे कि भाई मनुस्मृति को जलाने की बात क्यों जला, मतलब ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिसने कहा था कि मनुस्मृति को जला देना चाहिए। जल्दी से मुझे कॉमेंट करके बताओ अगर ये वाला आपको आंसर पता है कि नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्रीलिम्स के लिए। तो इसका जो सही आंसर है याज्ञवल्क्य स्मृति है। कायस्थ का बेसिकली उस टाइम पे काम क्या होता था, इन, इनकी जो ड्यूटीज ऑफ फंक्शन है वो बेसिकली अकाउंटिंग का काम होता था, बैंकिंग का काम होता था। ये जो सारी की सारी चीजें हैं ये जो है जनरली कायस्थों का उस टाइम पे काम होता था, है ना। तो बाद में तो ये कायस्थ शब्द का हुआ, फिर बाद में जाकर ये एक कास्ट बन गई, पहले ये कास्ट नहीं थी। गोविंद चतुर्वेदी का आंसर है अंबेडकर, कप्तान का भी आंसर आया है अंबेडकर, वेरी वेरी गुड। तो मनुस्मृति को जलाने की बात किसने की थी? तो ही he was B R Ambedkar. अब इसी में मुझे अगर इतना बता दिया तो ये बता दो साउथ के कौन से लीडर थे जिन्होंने मनुस्मृति जलाने की बात की थी? साउथ के कौन से लीडर थे? हाँ ये बता दो मुझे। अभी ये तो आपने बी आर अंबेडकर बता दिया because he is very famous personality. South के भी एक लीडर रहे हैं जिन्होंने मनुस्मृति को जलाने की बात की थी, उसका आंसर आप मुझे बता दोगे तो मैं मान जाऊंगी, मान जाऊंगी आप लोगों को, है ना। कुमार यादव पूछ रहे हैं कि हाय मैम कैसी हो आप? मैम एकदम बढ़िया है। पेरियार, बिल्कुल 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 पेरियार का आंसर आ चुका है, बिल्कुल सही आंसर है, है ना। पेरियार आंसर आ चुका है, बिल्कुल सही है। पेरियार का मतलब होता है द ग्रेट मैन, है ना। साउथ में यहाँ का क्या आ, क्या मतलब होता है पेरियार का? द ग्रेट मैन. और ग्रेट मैन इनको इसीलिए बोला गया था, क्यों? क्योंकि उन्हें इन्होंने उस टाइम पे जो साउथ में जितनी भी अनटचेबिलिटी और ये सब चीजें प्रिवेल कर रही थी ना, उसको हटाने के लिए उन्होंने बहुत काम किया है। और मनुस्मृति में लिखा है अनटचेबिलिटी के बारे में लिखा हुआ है, कुछ कुछ सोसाइटी के सोशल इविल्स के बारे में मनु मनुस्मृति में लिखा हुआ है। इसीलिए ये जो दो, दोनों जन हैं ये ऐसा कहते थे कि भाई मनुस्मृति को जला के फेंक देना चाहिए। समझ में आए कि नहीं? चलो आगे चलते हैं, आगे बात करेंगे। Which important book of Sangam literature was composed by Tolkappiyar? Tolkappiyar जो है वो किसने लिखी हुई है, मुझे आप जल्दी से बता दो। टोलकप्पियार, सॉरी यहाँ पे टोल कप्पियार ने पूछा है कि भाई टोल कप्पियार ने कौन सी लिखी हुई है, है ना? टोल कप्पियार ने कौन सी बुक लिखी हुई है, तो जल्दी से बता दो। हम्म सिंपल सी बात है, इसमें कुछ भी नहीं था। टोल कप्पियार ने अपने ही नाम पे लिखी थी टोल कप्पियम, है ना। ये इंपॉर्टेंट बुक है, बेसिकली तमिल लिटरेचर है, बहुत ही पुराना है, सिंपल सा क्वेश्चन था, इसमें कुछ भी uh, वो वाली बात थी नहीं, है ना, बिल्कुल ईजी सा क्वेश्चन था भाई। और शिलापटिकम किसने लिखी हुई, लांगो एडिगल ने लिखी हुई है, ये सारी के सारे कुछ कुछ है। हालांकि साउथ से देखा जाए तो इतने ज़्यादा क्वेश्चन पूछे नहीं जाते हैं पेपर में, लेकिन उतने ज़्यादा तो नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन हाँ यहाँ पे ऐसा है कि आपको पढ़ते रहना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि भाई अगर पूछ लिया जाए तो आप लोग क्या करोगे, इसलिए पढ़ते रहो, है ना। कुछ कुछ ई बुक से ज्यादा है नहीं, कुछ ट्रिक ब्रिक बना के याद कर लेना, काम हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन आते हैं और पूछा है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है, है ना। बच्चे क्या करते हैं मैं आपको बताऊं, क्वेश्चन में ना सही नहीं है और सही है में देखते नहीं है, और मेजॉरिटी ऑफ द बच्चे इसी पॉइंट पे ना क्वेश्चन को गलत करके आ जाते हैं और घर पे आके कहते हैं ओ शिट, ये तो मैंने देखा ही नहीं कि वहां लिखा था सही नहीं है और मैं गलत कराया। तो ऐसी मिस्टेक जो है आप लोग नहीं करोगे, क्वेश्चन को दो बार ढंग से पढ़ना है ना। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है, पूछा है सुल्तान ऑफ द तुगलक वंश के सुल्तानों ने दिल्ली सल्तनत पर सर्वाधिक समय तक शासन किया, पहला पॉइंट। दूसरा, अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति उलूग खां मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मारे गए। दूसरा पॉइंट, अलाउद्दीन खिलजी ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली that is public distribution system को आरंभ किया था। And the fourth one is Ibn Battuta ने सल्तनत काल की डाक व्यवस्था का विवरण किया था। हाँ, सोमेश आ चुके हैं, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। इतने लेट क्यों आए हो भाई, जल्दी से यहाँ पे ज्वाइन करना था ना क्लास। चलो हाँ, तो जल्दी से मुझे बता दो इसका सही आंसर क्या होगा, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, दिल्ली सल्तनत का कौन सा स्टेटमेंट यहाँ से यहाँ पे सही नहीं है, मुझे जल्दी से आप लोग बताएंगे कौन सा सही नहीं है।
Option number C, Alauddin Khilji ने पीडीएस सिस्टम को शुरू किया था। अरे भाई अब देखो यहाँ पे सबसे पहली बात, तुगलक डायनेस्टी ने मैक्सिमम रूल किया था, ये सही है कि नहीं? बिल्कुल सही है। कैसे मैंने आपको याद रखवाया था, टी से होता है टॉल, यस और नो? टी से क्या होता है? टॉल। तो सबसे ज्यादा समय तक रूल करने वाली तुगलक डायनेस्टी थी। फिर सबसे कम समय तक रूल करने वाली के से खिलजी, खिलजी ने सबसे कम समय तक रूल किया था, ज्यादा समय तक रूल नहीं किया था। तो ये पॉइंट तो सही है भाई, दिस इज राइट। सेकंड है अलाउद्दीन खिलजी के कमांडर उलूग खां। अलाउद्दीन खिलजी के कमांडर उलूग खां कब से हो गए? उलूग खां कब से हो गए मुझे बता दो। उलूग खां नहीं है भाई, अलाउद्दीन खिलजी के जो कमांडर है वो उलूग खां नहीं थे। आपको पता है मलिक काफुर था अलाउद्दीन खिलजी का कमांडर, और दूसरा अगर मैं बात करूंगी तो जफर खां था। तो यहाँ पे पूछा गया है मंगोलों के साथ, तो अलाउद्दीन खिलजी के समय में मंगोलों का सर्वाधिक आक्रमण हुआ था, मैक्सिमम अटैक हुआ था, है ना, अलाउद्दीन खिलजी के समय में। और इन मंगोलों से लड़ाई किसने की थी? तो उलूग खान ने नहीं की थी, बल्कि जफर खान ने की थी, जो कि अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति हुआ करता था और लड़ाई करते करते मर गया था। तो ये ऑप्शन गलत है, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही आंसर होगा। पीडीएस सिस्टम चालू किया था अलाउद्दीन खिलजी ने, बिल्कुल किया था, ये बात सही है। और साथ में इब्न बतूता जो है उन, उन्होंने सॉरी हाँ इब्न बतूता ने डिटेल्ड अकाउंट दिया है पोस्टल सिस्टम के बारे में, बिल्कुल दिया है। इब्न बतूता कहाँ से आए हुए थे? मोरक्को से आए हुए थे, मोरक्को ट्रैवलर हैं ये। इब्न बतूता से ये क्वेश्चन पूछा जाता है। और इब्न बतूता की यहाँ पर बुक का नाम क्या है वो आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे, इब्न बतूता की बुक का नाम। समझ में आया कि नहीं? सारे ऑप्शंस को मैंने डिटेल में डिस्क्राइब करके आपको बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपका, यहाँ पे बताना है कांग्रेस ने 1919 में हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए अपनी ओर से मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में एक समिति गठित की थी। निम्नलिखित में से कौन इस समिति का अध्यक्ष नहीं था? इतना सा आपको यहाँ पे बताना है, है ना। तो मुझे जल्दी से इसका सही आंसर बताएंगे कि इसमें से कौन जो है इस समिति का अध्यक्ष नहीं था। हम्म जल्दी से, क्या हो गया भाई अब? हाँ आ, बिल्कुल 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 सही है। इब्न बतूता की बुक का नाम है रहला, सफरनामा भी उन्हीं की बुक का नाम है सफरनामा, क्योंकि वो मोरक्को ट्रैवल ट्रैवलर थे, बहुत ज्यादा सफर किया करते थे। बुक रहला और सफरनामा एक ही नाम है, है ना, तो दोनों आप लोग याद रख लेना। चलो गांधी जी, गांधी जी, गांधी जी आंसर आ रहा है भाई। तो एट्थ वाले का आंसर एक बार हम देख लेते हैं कि इसका सही आंसर क्या है। हम सभी को पता है तेरह अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, सबको पता है। और इस हत्याकांड जब हुआ था तो उसके बाद जो है हमने एक समिति को गठित किया था, यस और नो। उस समिति में मेंबर्स कौन-कौन था? मोतीलाल नेहरू भी थे, तैयब जी भी थे, बदरुद्दीन तैयब जी, गांधी जी भी थे उसके मेंबर, लेकिन जगत नारायण उसके मेंबर नहीं थे, इसलिए जगत नारायण जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? चलो आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसमें से और आपको यहाँ पे कुछ कुछ वो दिए हुए हैं, आपको बताना है कि कौन सा इसमें से सही नहीं है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि भाई इसमें कि रैंड एंड अल्महोस्ट हत्याकांड जो है वो बॉम्बे में हुआ था, देन जैक्सन का मर्डर जो है वो नासिक में हुआ था, कर्नल विली का जो मर्डर है वो लंदन में हुआ था, एंड जनरल डायर का जो मर्डर है वो लंदन में हुआ था। तो इसमें से सही आंसर जो है वो आपको बताना है। तो जल्दी से मुझे बता दो कि किसका मर्डर जो है वो कब कब हुआ था, जल्दी से मुझे बता दो फटाफट। ओके, हाँ, तो आया कि नहीं आया? फटाफट answer number option number B आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी आ रहा है। देखो इसका जो सही आंसर है दैट इज बॉम्बे, है ना। ये बॉम्बे में नहीं बल्कि ये पुणे में हुआ था। और अगर मैं बात करूंगी रैंड एंड अमहर्स्ट का मर्डर किसने किया था, तो ये भी आपको पॉइंट याद रखना है, चापेकर ब्रदर्स ने किया था। इनका मर्डर किया किसने था, तो चापेकर भाइयों ने, चापेकर भाइयों, है ना, चापेकर भाइयों ने किया था, ये याद रख लेना भाई। उसके बाद अगर मैं बात करूंगी जैक्सन का किसने किया था, तो अनंत लक्ष्मण कन्हरे। किसने किया था? अनंत लक्ष्मण कन्हरे ने किया था। और जनरल डायर के बारे में आपको पता ही है भाई, जनरल डायर को किसने किया था? 1940 में उधम सिंह, उधम सिंह गए थे सीधे लंदन मारने के लिए। कहाँ गए थे? लंदन गए थे सीधे मारने के लिए। उस टाइम की रेवोल्यूशनरी आप वो देख रहे हो कि आखिरकार उनके अंदर जो क्रांतिकारी की आग होती थी वो कितनी खतरनाक होती थी कि एक भारत का व्यक्ति, भारत का क्रांतिकारी लंदन पहुंच गया, वो भी जनरल डायर को मारने। क्यों? क्योंकि जनरल डायर ने हमारे यहाँ पे लोगों की जलियांवाला बाग हत्याकांड में बहुत सारे लोगों की जान ले ली थी। ये जो जुनून है ना, इस तरीके का जुनून आप लोगों में बहुत लैक करता है। क्यों? क्योंकि आप लोग जो हैं पढ़ाई में भी बहुत मक्कारी दिखाते हो। ये जुनून बहुत जरूरी है क्योंकि जीत को ना जुनून की आवश्यकता होती है। समझ में आ रहा है कि नहीं? अगर आपको जीत पानी है, अगर आप चाहते हो कि मैं अपनी जिंदगी के हर पड़ाव में जीत जाऊं, तो उसके लिए आपको जुनून होना चाहिए, आपके अंदर जुनून होना चाहिए। समझ में आ रहा है कि नहीं? चलो आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे पूछा है whom did Akbar bestowed with the title of Kavi Priya. Very important, Akbar ने, अकबर ने किसे कवि प्रिया की उपाधि से विभूषित किया था? ये बताना है कि अकबर ने कवि प्रिया की जो, अ, कवि प्रिया की उपाधि है उससे किसने विभूषित किया था, ये आप मुझे बता दो, जल्दी से बता दो। तो राजा मानसिंह, अब्दुल रहीम खाने खाना, राजा बीरबल या फिर राजा तो, टोडरमल। फटाफट बता दो भाई। राजा मानसिंह को किया था क्या? अब्दुल रहीम खाने खाना को किया था क्या? बी आंसर आ रहा है, अब्दुल रहीम खाना खाने को किया था। क्या आंसर आप लोग दे रहे हो? पिटाई वाले काम करते हो, बिल्कुल पिटाई वाले काम करते हो भाई। ये तो राजा बीरबल है ना, बी आंसर क्यों दे रहे हो? ऑप्शन नंबर सी सही है, राजा बीरबल। इनका रियल नेम क्या था, याद है कि नहीं आप लोगों को? महेश दास, यस और नो? बीरबल, बीरबल पहले जो बीरबल हैं वो अकबर के कोर्ट में नहीं थे, किसके कोर्ट में थे? ये भी प्रीलिम्स में पूछा जाता है कि अकबर के दरबार, अकबर के दरबार में जो बीरबल था, वो बीरबल जो था वो अकबर के दरबार में आने से पहले किसके दरबार में था? तो इंपॉर्टेंट है, बघेल डायनेस्टी के रूलर थे राजा रामचंद्र देव, उनके दरबार में था। फिर उसके बाद जो अकबर की बेटी थी उनको जो है बीरबल से प्यार हो गया था, उनकी गाना सुनकर, उनकी आवाज सुनकर फिर अकबर ने जलाल खान खुर्ची को भेजा था रामचंद्र के पास कि हमें अकबर चाहिए है, सॉरी हमें बीरबल चाहिए है, है ना। उसके बाद जो है बीरबल अकबर के दरबार में आए थे, समझ में आए कि नहीं? इसलिए बीरबल जो है, राजा बीरबल जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। राजा तोडरमल जो है ये कई सारे इकोनॉमिक रेवेन्यूज लेके आए थे अकबर के मुगल के टाइम पे। फॉर एग्जाम्पल जो बंदोबस्त सिस्टम था वो इन्हीं, इन्होंने मतलब इनके इनिशिएटिव पे, इनके ही was the person behind the curtains of bandobast system. समझ में आए कि नहीं? चलो उसके बाद अगर मैं यहाँ पे, और जस्ट अ सेकंड, दिलीप पूछ रहे हैं मैम बीरबल कब से गाना गाने लगे? Just a second, sorry sorry sorry, वो मैंने आपको तानसेन की स्टोरी बता दी। Just a second, so sorry, Tansen में थोड़ा कंफ्यूज हो गई। चलो ठीक है, thank you for correcting me. वो तानसेन की स्टोरी बता दी थी, तानसेन से रिलेटेड एक्चुअली कभी कभी क्या है पढ़ाते पढ़ाते टीचर भी कंफ्यूज, कंफ्यूज हो जाता है, है ना। तो बिल्कुल बिल्कुल, तो ये तानसेन था, तो तानसेन की स्टोरी मैं आपको समा-, समझा रही थी, बिल्कुल हंसने की बात है। तो तानसेन जो था बेसिकली है ना, वो था रामचंद्र के दरबार में, वहां से इनको लेके आया था, ठीक है। चलो अब आगे हम चलते हैं, अ, बात करते हैं उम, अ, यहाँ पे राजा तो, टोडरमल है ना, ये इकोनॉमिक के लिए थे। राजा मानसिंह आप सभी को पता है हिंदू जनरल थे, मनसबदार थे अकबर के उसमें। और यहाँ पे अगर मैं बात करूंगी तो उन्होंने हल्दी घाटी के युद्ध में पार्टिसिपेट किया था। अब्दुल रहीम खाने खाना जो है, इन्होंने खाने खाना की उपाधि दी थी, अकबर ने दी थी। तो अगर ये पूछेंगे कि खाने खाना की उपाधि जो है वो यहाँ पे, अ, किसको मिली थी, तो अब्दुल रहीम को मिली थी, ठीक है ना। चलो आगे चलते हैं और आगे यहाँ पे हम बात करते हैं। आगे बात करेंगे who killed the famous historian Abul Fazl. Abul Fazl को किस हिस्टोरियन ने मारा था? बैरम खान ने मारा था क्या, या फिर हेमू ने मारा था, उदय सिंह ने मारा था, या फिर वीर सिंह बुंदेला ने मारा था? जल्दी से बता दो मुझे। बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर आ चुका है option number D, Veer Singh Bundela जो है वो सही आंसर आ चुका है। वीर सिंह बुंदेला बेसिकली जो अबुल फजल, आप सभी को पता है अकबर के नवरत्न में से एक बार एक था, यस और नो, अकबर के दरबार में था अबुल फजल। और अबुल फजल जो है अकबर के, अगर मैं बात करूंगी तो जो जहांगीर था, जहांगीर है ना, जहांगीर का बहुत अच्छा दोस्त था कौन? वीर सिंह बुंदेला, बहुत अच्छा दोस्त। और जहांगीर चाहता था कि इस अबुल फजल की हत्या हो जाए, इसीलिए उसने वीर सिंह बुंदेला से बोला कि जाओ अबुल फजल की हत्या कर दो। और अबुल फजल ने ग्वालियर के पास एक जगह है आकड़ी, है ना, वहां पर जाकर वीर सिंह बुंदेला ने अबुल अबु, अबुल फजल की पूरी आंकड़ियां निकाल ली थी और इनकी मृत्यु इस तरीके से हुई थी, इतने इतने भयानक तरीके से। इसीलिए ग्वालियर के पास एक जगह भी है जिसका नाम है आकड़ी, तो वो इसीलिए है क्योंकि इनकी पूरी आंकड़ियां निकाल ली गई थी। समझ में आया कि नहीं? तो ये आप लोगों को वीर सिंह बुंदेला जो है इसका सही आंसर है। आगे चलते हैं, next question, who establish Diwan Arz department in the Delhi Sultanate? Delhi सल्तनत में दीवाने अर्ज जो है, दीवाने अर्ज जो है विभाग जो है, इसकी स्थापना किसने की थी, ये आपको बताना है। तो इल्तुतमिश ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, फिरोज शाह तुगलक ने, या फिर बलबन ने? जल्दी से बता दो। हम्म बिल्कुल Balban is the right answer, option number D आ चुका है, बलबन जो है सही आंसर है। अगर मैं इसकी बात करूंगी कि भाई दीवाने अर्ज का हेड कौन हुआ करता था, तो हेड आपको पता होना चाहिए अरीज ए मुमालिक, है ना, ये जो है इसके हेड हुआ करते थे, ये आप लोगों को याद रखना है। दूसरी चीज, अगर मैं यहाँ बलबन की बात करूंगी तो आपको पता है सजदा और पाइबूस सिस्टम जो है, सजदा मतलब कि ऐसे ऐसे करके दरबार के राजा के सामने आना, पाइबूस मतलब kissing the feet of the king, है ना, ये जो सिस्टम है ये किसने चालू किया था? बलबन ने चालू किया था। फिर जो बलबन है उसकी ब्लड एंड आयरन पॉलिसी भी है, ये सारी चीजें किससे एसोसिएटेड है भाई? बलबन से एसोसिएटेड है। फिर अलाउद्दीन खिलजी के बारे में आप सभी को पता ही है। फिर उसके बाद फिरोज शाह तुगलक जो है, इन्होंने कई सारे कैनाल्स का डेवलपमेंट किया, नहरें बनवाई हैं, बहुत सारी चीजें। जो कुतुब मीनार जो है, कुतुब मीनार का तीसरी बार रिकंस्ट्रक्शन जो है, रेनोवेशन जो है, वो फिरोज शाह तुगलक ने ही किया था, क्योंकि कुतुब मीनार की जो ऊपर वाली मीनार थी उसके ऊपर बिजली गिर गई थी तो वो टूट गई थी, तो फिर उसको रिकंस्ट्रक्ट किसने करवाया था? फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। मैक्सिमम नंबर ऑफ स्लेव्स जो थे वो फिरोज शाह तुगलक के टाइम में ही थे, यस और नो। और अकबर ऑफ दिल्ली सल्तनत है ना, दिल्ली सल्तनत का अकबर किसे कहा जाता है, तो वो फिरोज शाह तुगलक है। तो कई सारे फैक्ट्स जो है हम इस तरीके से डिस्कस कर लिए जो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन से मैं आपको कोशिश करती हूँ कि 10 से 10, लगभग 10 फैक्ट तो एक्स्ट्रा बताई दूं, जिससे आपकी फटाफट रिवीजन होते चले।
है ना। चलो अब next question, which of the following is not correctly matched. इसमें से कौन सा जो है यहाँ पे करेक्टली मैच नहीं है, यहाँ पे बताना है। कर्नाटक का प्रथम युद्ध 1746 टू 48, देन कर्नाटक का द्वितीय युद्ध 1750 टू 52, then third one is third, uh, third war of Carnatic, uh, 1758 to 63, third battle of Panipat 1761। <clears throat> जल्दी से मुझे बता दो इसका सही आंसर क्या होगा। 46 टू 48, देन हम्म कर्नाटक युद्ध आ गया, ईयर आ गया, तो बस सुट्टी पुट्टी गोल हो जाती है आप लोगों की। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर 2, है ना। अगर मैं इस युद्ध की बात करूंगी तो बेसिकली ये जो था ना, जब ये आपका फर्स्ट वॉर ऑफ कर्नाटक खत्म ही हुआ था 46 से 48, तभी सेकंड वाला चालू हो गया था 1749 टू 54 तक चला था, और फिर उसके 4 साल बाद यहाँ पे थर्ड वॉर ऑफ कर्नाटक चालू हो गया था। तो इसको तीनों के ईयर इंपॉर्टेंट है, ईयर पेपर में पूछे जाते हैं, याद कर लेना अच्छे से। थर्ड बैटल ऑफ पानीपत जो है वो 1761 में हुआ था, आप सभी को पता है, अफगान और मराठा के बीच में हुआ था, और जिसमें जो है हमारे लिए एक history में एक चेंजिंग टाइम पीरियड के रूप में हम उसको देख सकते हैं। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, who founded the Ahmedabad textile labour association. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई सारे बच्चे ये जो हैं मतलब कि इस, इस बेसिकली इसका फाउंडर बहुत ही फेमस पर्सन है। अब इसके अगर फाउंडर की बात करूंगी बहुत ही फेमस है, लेकिन आप लोग उनके, उन, उनके द्वारा स्थापित इस एसोसिएशन को पढ़ना भूल जाते हो। तो अब इससे हिंट तो लगी गई होगी भाई आंसर क्या होगा, तो जल्दी से मुझे बता दो। दिलीप कुमार का आंसर आ चुका है एम के गांधी, that is Mohandas Karamchand Gandhi. तो बिल्कुल सही आंसर है भाई मोहनदास करमचंद गांधी इसका सही आंसर है। अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन जो थी उस टाइम की सबसे बड़ी ट्रेड एसोसिएशन थी, ट्रेड एसोसिएशन सबसे बड़ी थी। और जब गम-, अ, बेसिकली महात्मा गांधी ने जब इसको स्थापित किया हुआ था तभी उन्होंने उस टाइम पे प्रिंसिपल दिया था, किसका? प्रिंसिपल ऑफ ट्रस्टीशिप। किसका प्रिंसिपल दिया था? प्रिंसिपल ऑफ ट्रस्टीशिप। मतलब ये, ये तो मेंस का क्वेश्चन है भाई कि भाई प्रिंसिपल ऑफ ट्रस्टीशिप क्या है, एक लाइन में आपको बता देती हूँ, कॉन्सेप्ट आप लोगों के क्लियर होते चलते हैं। ट्रस्टीशिप का मतलब ये होता है कि जितनी भी जमीन जायदाद है, जितनी भी प्रॉपर्टीज है, उनके जो ओनर्स हैं वो ओनर नहीं है बल्कि ट्रस्टी है। मतलब ये जो जमीन जायदाद है, ये प्रॉपर्टी है, ये सबकी है, आप लोग सिर्फ उसके ट्रस्टी हो। आपका काम है उसको प्रॉपर तरीके से संभालना और उसको, उसमें लोगों को इस तरीके से रिक्रूट करना, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड हो या किसी और तरीके से, ताकि उनका भी विकास होता रहे, उनका भी डेवलपमेंट होता रहे। समझ में आया कि नहीं? बेसिकली ये प्रिंसिपल जो है ये इक्विटी को प्रमोट करता है। इसी तरीके, इसी तरीके से महात्मा गांधी का ब्रेड, अ, क्या कहते हैं, bread, bread earn concept, concept भी है, उसको भी आप पढ़ लेना। इसी तरीके से इनका राम राज्य स्टेट का भी कॉन्सेप्ट है महात्मा गांधी का, वो भी इंपॉर्टेंट है, है ना। सेवन सिंस ऑफ महात्मा गांधी वो भी इंपॉर्टेंट है। तो ये मेंस के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, अभी प्रीलिम्स में उतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो उसको भी मैं डिटेल में डिस्कस नहीं कर रही हूँ। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है arrange the following events according to the chronological order and select the correct answer using the code given below, है ना। तो चलो मुझे जल्दी से आप बता दो यहाँ पे, अ, Kakori conspiracy, Bardoli Satyagraha, Chittagong armoury case and establishment of Naujawan Bharat Sabha, options दिए हुए हैं, फटाफट मुझे बता दो। चलो इसमें एक बार हम खुद ही देख लेते हैं। काकोरी कॉन्स्पिरेसी आप सभी को पता है कब हुई थी? 1925 में हुई थी, याद है कि नहीं है? बारडोली सत्याग्रह से एसोसिएटेड सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, गुजरात, बारडोली जगह है गुजरात में, वहां पर no tax no revenue campaign launch की थी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। और इसी, अ, बारडोली सत्याग्रह में ही जो वहां की बारडोली की महिलाएं थी उन्होंने सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार का टाइटल दिया था, है ना। तो ये आपका कौन से ईयर में हुआ था? 1928 में हुआ था। चिटगांव आर्मरी केस जो है वो सूर्य सेन से, बंगाल के एक इंपॉर्टेंट क्रांतिकारी युवक है सूर्य सेन। मतलब मैं आपको बताऊं, बेचारे सूर्य सेन की कहानी तो इतनी दर्दनाक है कि मेरे खुद रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सूर्य सेन को जब ब्रिटिशर्स ने मारा था ना, जब उनको पकड़ा था, तो उनके जो, जो उनके नाखून है ना, उनको ऐसे खींच के निकाल लिया था, मालूम है, उनकी इतनी खतरनाक मृत्यु की थी। फिर उनके जो दांत थे ना, उनको हथौड़ों से तोड़ दिया था, सोच सकते हो आप, मतलब मा, उनको मारा कैसे गया था। फिर उसके बाद इनको एक कफन में बांध कर और जाके ना समुद्र में फेंक दिया था, इनका अंतिम संस्कार तक नहीं करने दिया था। तो इतनी ज्यादा खतरनाक इनकी डेथ हुई थी, जो कि चिटगांव आर्मरी रेड से एसोसिएटेड है, जो कि 1930 में हुआ था, इंपॉर्टेंट है। एस्टैब्लिशमेंट ऑफ नौजवान भारत सभा, जो कि, अ, भगत सिंह, अ, अ, इससे एसोसिएटेड है, जो कि 1926 में एस्टैब्लिश हुई थी। तो अब ईयर आप लोग देख लो, अ, इसका क्या बनेगा भाई। सबसे पहले तो वन, वन कहाँ पे दिया हुआ है, ये है वन, और कहीं दिया है क्या, यहाँ भी दिया है। फिर आपका यहाँ पे आएगा फोर, फोर कहाँ दिया है, यहाँ पे। Then आपका आएगा यहाँ पे टू थ्री। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। बहुत सही, आप लोगों ने सभी ने बहुत एकदम सही आंसर दिया है। आगे चलेंगे, चलो आगे बात हो रही है यहाँ पे तुगलक राजवंश की स्थापना किसने की थी? फिरोज शाह तुगलक, जौना खां, गाजी मलिक या फिर खिज्र खां? बता दो जल्दी से किसने की थी भाई। Who founded the Tughlaq dynasty? Tughlaq dynasty को यहाँ पे किसने फाउंड किया था? फिरोज शाह तुगलक, जौना खां, गाजी मलिक या फिर खिज्र खां? अक्षत कह रहे हैं मैम सी, बिल्कुल बिल्कुल Ghazi, Ghazi Malik is the right answer, जिनका रियल नेम, अ, बेसिकली इनका नाम क्या था, गियासुद्दीन तुगलक, यस और नो, गियासुद्दीन तुगलक। फिर उसके बाद आपके कौन आ गए थे, एमबीटी आ गए थे, मोहम्मद बिन तुगलक, जो कि बहुत होशियार, मोहम्मद बिन तुगलक दिल्ली सल्तनत के बहुत होशियार व्यक्ति थे, है ना, सबसे होशियार थे। फिर भी उनके जितने भी रिफॉर्म्स थे वो सब फेल हो गए थे। किस्मत की बात होती है, हालांकि वो इल टाइम एग्जीक्यूटेड थे इसीलिए फेल हो गए थे।
बट हम कह सकते हैं कितना आयरनिकल है, इतना होशियार होने के बाद भी जो रिफॉर्म्स लेके आए वो सबके सब फेल हो गए। मेंस का क्वेश्चन है, इवैल्यूएट करने को आता है। फिरोज शाह तुगलक जो है, फिर इनके बाद आए थे फिरोज शाह तुगलक, इनके बारे में आपको ऑलरेडी बहुत सारी चीजें मैं बताई चुकी हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो गयासुद्दीन तुगलक जो है, that is गाजी मलिक जो है, ये इसका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। और तुगलक डायनेस्टी सबसे लॉन्गेस्ट रूलिंग डायनेस्टी रही है दिल्ली सल्तनत में, लगभग 93 इयर्स तक इसने रूल किया है। कितने सालों तक रूल किया है भाई? तो 93 इयर्स तक रूल किया है। आगे चलेंगे, next question, Which of the following Bahmani Sultan shifted his capital from Gulbarg to Bidar? है ना, बहमनी से पूछा है कि भाई गुलबर्ग से बीदर इनमें से किसने कैपिटल को शिफ्ट किया था? फिरोज शाह बहमनी, हसन गंगू, अहमद शाह या महमूद गवन? जल्दी से मुझे बता दो किसने किया था। आंसर नहीं आया है। बहमनी, बहमनी मैम हम लोग थोड़ी पढ़ते हैं, हम सिर्फ नॉर्थ इंडिया की डायनेस्टी पढ़ते हैं जिसमें हम अकबर, जहांगीर, शाहजहां पढ़ लेते हैं, दिल्ली सल्तनत पढ़ लेते हैं, बस। साउथ से हमको कोई लेना देना नहीं है। साउथ हमारे सामने भी आता तो हमारा सिर दुखने लगता है तो हम छोड़ देते हैं। ऐसा केस तो नहीं है आप लोगों के साथ? <laughs> चलो, तो इसका जो सही आंसर है that is Ahmad Shah, है ना। अहमद शाह जो है उन्होंने यहाँ पे कैपिटल को शिफ्ट किया था फ्रॉम गुलबर्ग टू बीदर, जो कि बहमनी किंगडम से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग यहाँ पे पढ़ लेंगे, है ना, याद कर लेंगे। नेक्स्ट पूछा गया है कनखा जो है वो किससे एसोसिएटेड है? बहुत इंपॉर्टेंट है। कनखा जो है वो किससे एसोसिएटेड है? बुद्धिस्ट आश्रम से, जैन आश्रम से, सूफी आश्रम से या फिर हिंदू आश्रम से? जल्दी मुझे बता दो, फटाफट बताओ किससे एसोसिएटेड है कनखा। कनखा ये कंगा नहीं है जिससे आप लोग हेयर कॉम्ब करते हो, ये कनखा है, है ना, खनखा, अब जो भी बोलना हो इसको। हाँ जल्दी से मुझे बता दो इसका सही आंसर क्या है। आप लोगों को याद होगा अगर आप लोगों ने पढ़ा हो तो, सूफी, जो सूफिज्म जब भारत में आया था तो इस सूफिज्म में बारह सिलसिले थे। कितने सिलसिले थे? बारह सिलसिले। सूफिज्म में कितने सिलसिले थे? बारह सिलसिले थे। अब इस सूफिज्म में जो बारह सिलसिले थे, मैं आपको बता दूं, इस सूफिज्म में जो बारह सिलसिले थे इनका एक एक ना हेड हुआ करता था, हर सिलसिले का एक एक हेड हुआ करता था। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हमारे यहाँ पे भी कई सारे संप्रदाय चलते हैं, चलते हैं कि नहीं? जैसे जैनों में उनके आचार्य जी होते हैं, होते कि नहीं हेड, समझ गए ना? तो इनके हेड को यहाँ पे पीर बोला जाता था, पीर। क्या बोला जाता था? पीर। और ये जो पीर है ना, जिस जगह पे जाके रुकते थे उनको बोला जाता था खनखा। क्या बोला जाता था? खनखा। तो ये किससे एसोसिएटेड हो गया भाई? सूफी आश्रम। समझ में आ गया कि नहीं? तो अगर पीर भी पूछ लेंगे कितने सिलसिले हैं तो बारह सिलसिले हुआ करते थे, ये भी आपको पता होना चाहिए। जैसे कादरी सिलसिला हो गया, नक्शबंदी सिलसिला हो गया, समझ में आया कि नहीं? तो ये जो है कुछ तो सूफी से भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्रीलिम्स के लिए, याद रख लेना। चलो आगे चलते हैं। पूछा है who built the lake after which the city Amritsar is named. बताओ जल्दी से, हाँ ऑप्शन है गुरु रामदास, गुरु अर्जुन देव, गुरु गोविंद सिंह एंड गुरु गुरु नानक देव। तो यहाँ गुरु रामदास, गुरु अर्जुन देव, गुरु गोविंद सिंह और गुरु नानक, इनमें से सही आंसर क्या है? अमृतसर। लेक पूछा है भाई, अमृतसर नहीं पूछा है, लेक पूछा है। लेक किसने बनवाया है जिसके बाद उस सिटी का नाम ही अमृतसर पड़ गया? अक्षत का सही आंसर आ गया है गुरु रामदास। गुरु रामदास एकदम इसका सही आंसर है, है ना। इन्होंने बेसिकली लेक बनवाया था और उसी लेक के बीच में आपका क्या सिचुएटेड है? हर मंदिर साहिब, है ना। क्या है? हर मंदिर साहिब वहीं पे सिचुएटेड है बीचों बीच में। और उसके बाद हर मंदिर साहिब जो है उसी को गोल्डन टेम्पल बोला, बोला गया है। यस और नो, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। बेसिकली उसके नीचे हर मंदिर साहिब के नीचे ऐसी स्टोरी चलती कि उसके नीचे बहुत बड़ी ना मैग्नेट लगी हुई थी, मैग्नेट के ऊपर बनाया गया था। फिर वो मैग्नेट जो है ना ब्रिटिशर्स उठा के ले गए, तो मंदिर जो है वो नीचे चला गया था। फिर मंदिर को वापस से रिकंस्ट्रक्ट करके बनवाया था। तो बहुत सारी स्टोरीज, माइथोलॉजिकल स्टोरीज प्रिवेल करती हैं। सुनना हो तो कभी आराम से मेंस की क्लास में बैचेस में, बैचेस जो बच्चे मतलब मुझसे पढ़ते हैं ना, तो कोई भी स्टोरी रहती है मैं छोड़ती नहीं हूँ, सब सुनाती हूँ, क्योंकि स्टोरी भी एसोसिएटेड है। इंटरव्यू में पूछा जा सकता है कि भाई ऐसी जो कहावतें चलती हैं, ऐसी जो स्टोरीज है, उसमें आपका क्या कहना है। स्टोरी पता होगी तब तो कुछ कह पाओगे, यस और नो। अर्जुन देव को किसने एग्जीक्यूट किया था? क्वेश्चन आता है तो जहांगीर ने एग्जीक्यूट किया था, जहांगीर ने इनको मारा था, इंपॉर्टेंट है। गुरु गोविंद सिंह की बात करूंगी तो लास्ट सिख गुरु थे, लास्ट सिख गुरु थे। गुरु नानक की मैं बात करूंगी तो फाउंडर ऑफ सिखिज्म जो है वो आपके कोई और नहीं बल्कि गुरु नानक थे। और गुरु गोविंद सिंह के बाद जो है गुरु की उपाधि जो है वो गुरु ग्रंथ साहिब में ट्रांसफर हो गई थी और उसके बाद सिखों में हमें कोई गुरु देखने को नहीं मिला। टोटल कितने गुरु आए थे सिखों में? तो दस गुरु आए थे। समझ में आ गया कि नहीं? चलो आगे बात करते हैं। Next question, where did East India Company set up its first factory? East India Company ने अपनी पहली फैक्ट्री को कहां स्टैब्लिश किया था? सूरत, कोची, मुंबई एंड गोवा। जल्दी से मुझे बता दो कहां पे स्टैब्लिश किया था? सूरत में किया था, कोची में किया था, मुंबई में किया था या फिर गोवा में किया था? बी कोची आंसर आया है, नहीं Kochi is not the right. Surat, Surat इसका सही आंसर है। किसी ने सही आंसर दिया है, that is Varun Tiwari ने सही आंसर दिया। ऑलराइट, तो Surat is the right answer. उस टाइम पे जहांगीर थे, जहांगीर से परमिशन ली गई थी भाई, और परमिशन लेने के बाद सूरत में जो है ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी फैक्ट्री को सबसे पहले उन्होंने यहीं पे स्टैब्लिश किया था, है ना। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस राजनेता ने परंपरागत धार्मिक उत्सव का उपयोग राष्ट्रवादी के विचारों के प्रचार प्रसार के लिए किया था? Which of the following politician used the traditional religious festival for the propagation of the nationalist ideas? <clears throat> जल्दी से बता दो।
लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, औरबिंदो घोष या फिर गोपाल कृष्ण गोखले। I think ये तो आंसर आप लोगों को पता होगा क्योंकि ये भारतीय संस्कृति से भी एसोसिएटेड है। बिल्कुल अक्षत और यहाँ पे इत्तू चिंटी, इत्तू सी चिंटी, वाह क्या नाम रखा है भाई, इत्तू सी चिंटी, हंसी आती है मुझे भी। तो इसका जो सही आंसर है that is Bal Gangadhar Tilak. Bal Gangadhar Tilak ने यहाँ पे यहाँ पे तिलक उत्सव और साथ साथ में गणेश उत्सव दोनों को चालू किया था। गणेश उत्सव जो आज आप लोग गणेश जी की झांकियां रखते हो, गणेश रखते हो, वो उन्होंने उस टाइम पे चालू किया था। यस और नो? और ये जो गणेश उत्सव है इसका इस्तेमाल जो है वो स्वदेशी मूवमेंट में भी हुआ था। स्वदेशी मूवमेंट, अब देखो कई सारे बच्चे ना कंफ्यूज हो जाते हैं, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्वदेशी मूवमेंट को एक मान लेते हैं। स्वदेशी मूवमेंट 1905 में चालू हुई थी, ठीक है, जो कि बंगाल के पार्टीशन हुआ था उसके कारण इसको चालू किया गया था। लेकिन non cooperation movement Mahatma Gandhi ने चालू की थी। समझ में आया कि नहीं? उसमें भी स्वदेशी को उन्होंने प्रमोट किया था, लेकिन स्वदेशी मूवमेंट जो है वो 1905 में हुई थी। समझ में आया कि नहीं? क्यों हुई थी? बंगाल पार्टीशन के कारण। तो ये आप लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए। बाल गंगाधर तिलक जो है इसका सही आंसर है। आगे चलते हैं, next question, who among the following became the successor of Alauddin Khilji the great sultan of Delhi Sultanate? Khizr Khan, Shihabuddin Omar, Mubarak Khan और कैकुमार खान। जल्दी से मुझे बता दो अलाउद्दीन खिलजी। देखो हम जब भी खिलजी डायनेस्टी को पढ़ते हैं तो मैं आपको बता देती हूँ, अलाउद्दीन खिलजी तक हम पढ़ते हैं, उसके बाद हम लिख देते हैं कि वीक सक्सेसर तो हम नहीं पढ़ते हैं। लेकिन कई बार ये मैं आपको बता दूं, वन डे एग्जाम और प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई अलाउद्दीन खिलजी के बाद सक्सेसर कौन रहा था, तो जल्दी से मुझे बता दो कौन रहा था। हम्म सुदीप्ति का एकदम सही आंसर आया है शिहाबुद्दीन ओमर, बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर आया है। शिहाबुद्दीन ओमर जो हैं वो रहे हुए थे आपके, कौन रहे थे? Who among the following became the successor of Alauddin Khilji. Basically मैं आपको बताऊं, अलाउद्दीन खिलजी का जो यहाँ पे कमांडर था ना मलिक काफुर, अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे तो उसने बहुत सारी अचीवमेंट्स की थी, बहुत सारी जगह पे जाके एनेक्सेशन किया था और एक्सपेंशन किया था। लेकिन <clears throat> लेकिन मैं आपको बता दूं, अ, मलिक काफुर ने अलाउद्दीन खिलजी के जो, जो दो बच्चे थे ना, इसमें से खिज्र खां भी था और इसमें से मुबारक भी था, इन दोनों बच्चों की आंखों को निकाल लिया था और जो ग्रैंड सन थे ना उनको भी मरवा दिया था। तो आप देख सकते हो कि मीन्स, अ, इतने साल पहले how brutal the kings are, how brutal, sorry, how brutal the kings were, how brutal the commanders were. मतलब एक गद्दी को पाने के लिए किस, अ, हद तक वो लोग गिर जाते हैं और कितनी बुरी तरीके से दूसरों की वो मृत्यु करवा देते हैं। यस और नो? अभी, अभी तो इस तरीके की इवेंट हमारे आसपास नहीं होती, नहीं होती ना, बट उस टाइम पे आप सोचो कैसी हरकतें होती थी। तो इसीलिए शिहाबुद्दीन ओमर जो है, ये मलुक, मलुक काफुर जो है, शिहाबुद्दीन ओमर को गद्दी पे बिठा देते हैं।
समझ में आए कि नहीं? और खुद फिर से प्राइम मिनिस्टर बन जाते, फिर से कमांडर बन जाते, ठीक है ना। चलो, तो ये शिहाबुद्दीन उमर हो गया, और ये अलाउद्दीन खिलजी के बाद ये कौन थे? सक्सेसर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, इसमें से बताना है मौर्य उत्तरकालीन शकों के संदर्भ में कौन सा सही सुमेलित नहीं है। Which one of the following is not correctly match with respect to the post Mauryan Shaka, शक है ना, शाकास से रिलेटेड नहीं है, तो आप मुझे जल्दी से बताओगे कौन सा नहीं है। हम्म, आंसर आया कि नहीं? आंसर आया है भाई, सी भी आ गया, बी भी आ गया, डी भी आ गया, सारा का सारा ही आ गया है। <laughs> देखो इसका जो सही आंसर है that is Malwa, क्योंकि मालवा में जब शक आए थे तो इसको बेसिकली चास्थान जो है, चास्थान, इन्होंने इसको बेसिकली लीड किया था, है ना। तो ये आप लोगों को याद रखना चाहिए। और ये शाकास बेसिकली सिंथियंस हुआ करते थे, सेंट्रल एशिया की एक ट्राइब थी जो कि यहाँ पे भारत में आके बस गई थी, और उन्हीं ने यहाँ पर बेसिकली इनकी पाँच ब्रांचेस थी। एक ब्रांच तो इनकी इंडिया के बाहर थी और चार ब्रांचेस जो हैं वो इनकी यहाँ पे कहाँ थी, भारत में थी। और ये जो चार ब्रांचेस हैं उसमें से एक तक्षशिला में थी, मथुरा में थी, नासिक में थी और मालवा में थी, है ना। तो ये हालाँकि इंपॉर्टेंट उतना तो नहीं है, बट हाँ क्या क्या होता है कि हमें ऐसे क्वेश्चंस के लिए भी रेडी होना पड़ता है जो पेपर में पूछे जाए और हो सकता है हमसे नहीं बने, because all the questions in the examination are not in your favour. समझ में आ रहा है कि नहीं? नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, with reference to the partition of Bengal which one of the following statement is not correct, है ना। बंगाल विभाजन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है? देखो यहाँ पे, the partition of Bengal was implemented on 16 October 1905 by the then viceroy Lord Curzon. 16 अक्टूबर 1950 को तत्कालीन वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल विभाजन को लागू कर दिया गया था। सेकंड है, यहाँ पे पूछा गया है, सेकंड है कि सर एंड्रयू फ्रेजर जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे बंगाल के जब बंगाल का पार्टीशन हुआ था। फिर यहाँ पे बोला गया है कि स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट हो गई थी पार्टीशन ऑफ बंगाल के रिस्पॉन्स में। फिर पार्टीशन ऑफ बंगाल जो है वो कैंसिल हो गया था 1912 में।
न्यू वे का आंसर आ चुका है, आंसर नंबर डी बिल्कुल सही है भाई, ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही आंसर है। देखो यहाँ पे कितने सारे फैक्ट कवर हो गए पार्टीशन ऑफ बंगाल से, आप लोग खुद देखो। सबसे पहली बात, पार्टीशन ऑफ बंगाल को किस डेट पे इंप्लीमेंट किया गया था, याद करना है 16 अक्टूबर 1905 और 16 अक्टूबर दैट इज 16 अक्टूबर, ठीक है। अभी क्या है 14 अक्टूबर, मतलब दो दिन बाद इसको मॉर्निंग डे के रूप में सेलिब्रेट किया गया था। मॉर्निंग डे, जब किसी की मतलब कि बहुत ही दुखित टाइप का दिन है ना, मॉर्निंग डे के रूप में सेलिब्रेट किया गया था। फिर पार्टीशन ऑफ बंगाल के टाइम में वाइसरॉय कौन था, तो लॉर्ड कर्जन, ये दूसरा फैक्ट यहीं पे कवर हो गया। फिर जब मैंने आपको बताया कि ये तो वाइसरॉय थे, वाइसरॉय उस टाइम पूरे इंडिया के हुआ करते थे, फिर इनके अंडर में अलग-अलग यहाँ पे गवर्नर भी तो हुआ करते थे। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई बंगाल के पार्टीशन के टाइम पे बंगाल का गवर्नर कौन था, तो सर एंड्रयू फ्रेजर थे। इंपॉर्टेंट पॉइंट अभी याद कर लो, एंड्रयू फ्रेजर, समझ में आया कि नहीं। फिर बंगाल का जब पार्टीशन हुआ था तो अभी थोड़ी देर पहले ही मैं आपको बता रही थी भाई, क्या बताया था मैंने आपको कि बंगाल का जब पार्टीशन हो रहा था तो उसके रिस्पॉन्स में स्वदेशी मूवमेंट को चालू किया गया था, है ना। तो यहाँ पे स्वदेशी मूवमेंट को चलाया गया था, ये भी सही है। फिर पार्टीशन ऑफ बंगाल में इतने ज़्यादा जब मूवमेंट चलाई गई तब वहाँ पे वाइसरॉय को समझ में आया कि नहीं, उनको वापस से एक करना पड़ेगा। इसीलिए 1911 में, ये 1912 लिखा है ना, यही चीज़ गलत है, 1911 में जब दिल्ली दरबार लगा था, 1911 में जब दिल्ली दरबार लगा हुआ था, उस दिल्ली दरबार में यहाँ पे क्या हुआ था, पार्टीशन ऑफ बंगाल को एन्यूल कर दिया गया था, है ना। इस टाइम पे 1911 में बात करूंगी, वाइसरॉय कौन था, तो लॉर्ड हार्डिंज थे। कौन था वाइसरॉय? लॉर्ड हार्डिंज थे, है ना। और आ, आना किसको था, जॉर्ज पंचम आए हुए थे। ये भी प्रीलिम्स का क्वेश्चन है। बहुत सारे क्वेश्चंस एसोसिएटेड एक ही पॉइंट से कई सारे डायमेंशंस आप निकालोगे, ब्रांचेस निकालोगे, ऑटोमेटिक समझ में आ जाता है। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये आप लोगों का जो है, I hope आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी जो है, ये सही आंसर है। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पे पूछा है कि दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत बंदगाह शब्द का इस्तेमाल जो है वो किस लिए किया जाता था? आ, लेबर के लिए, स्लेव्स के लिए, फार्मर्स के लिए या फिर लैंड लॉर्ड्स के लिए? ये क्वेश्चन तो ऐसा क्वेश्चन है, अगर आपने नहीं भी पढ़ा होगा ना, कहीं नहीं भी पढ़ा होगा ना, तो भी ऑप्शन देख के आप सही बता सकते हो। हाँ, अक्षत का आ गया है, अभिनय का आ गया है बी, अभिनय गुलाम, हाँ ओके, सुदीप्ति भी, बिल्कुल सीधी सी बात है, स्लेव्स, क्योंकि बंद गांव, बंद गांव जो है, ठीक है, बंद, बंदीगार, बंद गांव, ये शब्द, ये शब्द कहाँ से आए? यहीं से तो आए हुए हैं, यहीं से आए हुए हैं, इसलिए स्लेव्स का सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता था। और इन स्लेव्स को खरीदता कौन था? तो दिल्ली सल्तनत के जो किंग होते थे, दिल्ली सल्तनत के जो राजा हुआ करते थे, वो इन स्लेव्स को खरीद लिया करते थे, है ना। और इन्हीं के स्लेव खरीदते खरीदते स्लेव के स्लेव, स्लेव के स्लेव के कारण दिल्ली सल्तनत में डायनेस्टी भी आई थी, स्लेव डायनेस्टी, याद है कि नहीं? तो स्लेव्स जो हैं, इनका, इन शब्द को इस, उससे इस्तेमाल किया जाता था।
एक और शब्द है forced labour. Forced labour, forced labour जो है इसको किस नाम से जाना जाता था history में, बता दो किस नाम से जाना जाता था। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है, मुझे जस्ट एकदम इसको पढ़ाते पढ़ाते एकदम दिमाग में आ गया, मैंने सोचा आपसे पूछ लेती हूँ। बताओ बताओ जरा जल्दी से बता दो मुझे किस नाम से जा, जाना जाता था फोर्स्ड लेबर को। फोर्स्ड लेबर के अबॉलिशन की हम कॉन्स्टिट्यूशन में बात करते हैं कि नहीं करते, किस आर्टिकल में बात करते हैं ये बता दो। चलो वैसे तो पॉलिटी की क्लास नहीं है, बट ये बता दो कि history में किस नाम से जाना जाता था, पेपर में पूछा जाता है क्योंकि भिस्ती नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? भिस्ती नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है, आप लोग या प्लीज इसको याद रख लेना है ना, कुछ कुछ चीजें इंपॉर्टेंट याद आ जाती है तो मैं बता देती हूँ आप लोगों को। चलो आर्टिकल 14 है, 24 है वैसे तो उसका सही आंसर है ना, तो ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूछा गया है कि 1565 ईस्वी में राक्षस तरंगणी का जो युद्ध हुआ था विजयनगर साम्राज्य के विरुद्ध दक्कन के किन किन सुल्तानों का गुट था। कई बार पेपर में पूछा जा चुका है, क्योंकि जब हम साउथ इंडिया की बात करते हैं तो राक्षस तरंगणी का एकमात्र ऐसा युद्ध है जो बहुत ज्यादा फेमस है। तो इसमें लगभग वहां के जितने भी एम्पायर थे उन सबने पार्टिसिपेट किया था, सिर्फ एक ने नहीं किया था। तो इसीलिए यहाँ पे अब मुझे ऑप्शंस देख के जल्दी से बता दो कि इसका सही आंसर क्या है। हाँ तो मैं पढ़ देती हूँ एक बार भाई। गोलकोंडा, बीजापुर, अहमदनगर, बीदर। गोलकोंडा, बीजापुर, खानदेश और अहमदनगर। बीजापुर, अहमदनगर, खानदेश और बरार। बीजापुर, खानदेश, बरार और बीदर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number B, Muskan. Option number B कैसे होगा? खानदेश तो हो ही नहीं सकता ना, यहाँ से पहले ही खानदेश तो था ही नहीं। यहाँ पे अगर मैं बात करूंगी कि यहाँ पे दक्कन के जो राज्य थे, खानदेश तो मध्य प्रदेश में आता है, दक्कन वाले इलाके में आता ही नहीं है, तो कट। खानदेश यहाँ भी दिया हुआ है तो कट, खानदेश यहाँ भी दिया हुआ है तो कट, ऑप्शन नंबर बचा वन। ठीक है, तो आप लोगों को इतना याद रखो कि जितने भी आप देखोगे कि जितने भी दक्कन में जो आपके राज्य हुआ करते थे वो पांच राज्य थे। एक तो था गोलकोंडा, बीजापुर, अहमदनगर, बीदर और एक और था बैरार। कौन सा था? बैरार। तो इसमें से सबने पार्टिसिपेट किया था, बस बैरार ने नहीं किया था, एक्सेप्ट बैरार, एक्सेप्ट बैरार, बैरार ने नहीं किया था। ये भी पेपर में पूछा जाता है, बैटल ऑफ तालीकोटा किस वर्ष हुआ था? याद रख लो अभी अपने फिंगर टिप्स पे 1565। बैटल ऑफ तालीकोटा को यहाँ पे बन्नी हट्टी का युद्ध भी कहा जाता है, बन्नी हट्टी का युद्ध क्या बोला जाता है भाई? बन्नी हट्टी का युद्ध भी इसको बोला जाता है। समझ में आया कि नहीं? और इसको ये भी बोला जाता है भाई battle of demons, battle of demons English में राक्षस तरंगिणी, बैटल ऑफ डेमन्स इसी को बोला जाता है। सेम है ये दोनों, अगर ये तीनों नाम आ जाए कंफ्यूज मत होना। और ये बैटल मैं अभी बता दे रही हूँ इसलिए इंपॉर्टेंट है, थ्री मार्कर में पूछते हैं, थ्री मार्कर में history में पूछा जाता है battle of Talikota, battle of Talikota भी इसी को बोला जाता है। लिखा है कि नहीं लिखा है यहाँ पे? राक्षस तरंगिणी लिखा हुआ है, इसको टाली, दस सेकंड, ताली कोटा, तालीकोटा का युद्ध, बन्नी हट्टी का युद्ध, राक्षस तरंगिणी का युद्ध, इसे ही बोला जाता है। I hope आप लोग इसको याद रख लोगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं गई होगी। थ्री मार्कर के हिसाब से भी इसको पढ़ लेना। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने कण्व वंश के अंतिम शासक सुशर्मन की हत्या करके सातवाहन वंश की स्थापना की थी? सातवाहन वंश की किसने स्थापना की थी? सतकर्णी फर्स्ट ने, शिमुक ने, या सतकर्णी टू ने, या वसुदेव ने? अब इस क्वेश्चन में देखो, अब यहाँ पे अगर आपको ये नहीं भी पता ना कि सुशर्मन की हत्या किसने की थी, तो उसमें आप मत ध्यान दो। अगर आपको ये पता है कि सातवाहन वंश की स्थापना की थी, तो फाउंडर भी अगर आपको याद होगा ना तो भी आंसर आप सही कर दोगे। बिल्कुल इसका सही आंसर है Simuka. Simuka is the right answer. Simuka ने की हुई थी, शिमुक ने जो है वो सातवाहन वंश की दक्कन में स्थापना की थी। और यहाँ पे इसके दो कैपिटल भी हुआ करते थे, सातवाहन के दो कैपिटल हुआ करते थे। कौन कौन से थे? एक तो कैपिटल का नाम है प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठान है ना, और दूसरी कैपिटल का नाम है अमरावती, जो कि महाराष्ट्र में है। ठीक है, प्रतिष्ठान एंड अमरावती दो कैपिटल हुआ करती थी सातवाहन की। अब अगर मैं बात करूंगी कि इनकी लैंग्वेज बता दो, इनकी लैंग्वेज क्या हुआ करती थी, जैसे कि मुगलों की ऑफिशियल लैंग्वेज पर्शिया हुआ करती थी, पर्शियन हुआ करती थी। कई सारे लिटरेचर मुगलों के टाइम पे पर्शिया भाषा में लिखे गए थे। लेकिन लैंग्वेज जो है सातवाहन की कौन सी हुआ करती थी बताओ जरा जल्दी से। जितेंद्र का सही आंसर आ चुका है प्राकृत। बिल्कुल प्राकृत जो है एकदम सही आंसर है। इस तरीके का क्वेश्चन ही तो प्रीलिम्स में पूछते हैं, यही पूछते हैं प्रीलिम्स में, यही पूछेंगे प्रीलिम्स में। ये अगर बन जाते ना ये क्वेश्चन तो बस काम हो जाता है history से। समझ में आ रहा है कि नहीं? चलो आगे चलते हैं। Next question, in which fort is the door of Alamgir located in Madhya Pradesh? है ना, आलमगीर दरवाजा मध्य प्रदेश के किस किले में है ये आपको बताना है। जल्दी से मुझे बता दो, ग्वालियर का किला, रायसेन का किला, ओरछा का किला या फिर बांधवगढ़ का किला, किस किले में है?
बिल्कुल सही आंसर आ चुका है ग्वालियर फोर्ट। ग्वालियर के फोर्ट में बहुत सारे उसमें दरवाजे बने हुए हैं जो कि मध्य प्रदेश के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब आप पूछोगे मैम दरवाजे भी पूछते हैं? पूछते हैं। क्यों? क्योंकि एमपी का पेपर है, डीप में भी वो लोग जा सकते हैं। और यहाँ के जो दरवाजे हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पे आपको एक हाथी फोड़ दरवाजा भी मिलेगा, हाथी फोड़ दरवाजा, फिर आपको गुजरी दरवाजा भी मिल जाएगा, गुजरी दरवाजा, फिर आपको चतुर्भुज दरवाजा भी मिल जाएगा, चतुर्भुज दरवाजा भी मिल जाएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये जो दरवाजे हैं ये इंपॉर्टेंट है। ग्वालियर फोर्ट में, ग्वालियर फोर्ट का कंस्ट्रक्शन किसने करवाया था? सूर्य सेन ने करवाया था, यस और नो। फिर उसके बाद ग्वालियर फोर्ट को क्या बोला जाता है? जिब्राल्टर ऑफ इंडिया बोला जाता है कि नहीं, ये भी आप लोगों को याद रखना है। तो ये कुछ कुछ फैक्ट्स हो गए ग्वालियर फोर्ट से रिलेटेड। रायसेन फोर्ट की बात करूंगी तो राजा राज बसंती ने बनवाया था, है ना, राज बसंती द्वारा रायसेन का फोर्ट बनवाया गया था। वाटर मैनेजमेंट की जो बढ़िया तरीके से हमें व्यवस्था देखने को मिलती है वो रायसेन फोर्ट में देखने को मिलती है। रोहित महल, हवा महल, ये रायसेन फोर्ट में है, फोर्ट में आपको देखने को मिलेगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा? रायसेन। और रायसेन की स्टोरी मैं आपको बताऊं, यहाँ पे ऐसा माइथोलॉजिकल बोला जाता था कि यहाँ का जो राजा था वो राय था और जो यहाँ की रानी थी वो यहाँ पे सेन थी। सेन सरनेम सुना है कि नहीं सुना? सेन सरनेम और राय सरनेम, राय और सेन मिल गए तो ये बन गया रायसेन। ओके चलो, है ना। ओरछा फोर्ट, ओरछा फोर्ट आप सभी को पता है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जनरली बुंदेल डायनेस्टी ने इसका कंस्ट्रक्शन करवाया था। और ओरछा फोर्ट में ही आपके राम राजा का मंदिर है जहाँ पे पुलिस, पुलिस जो है वो ऑनर गार्ड देती है, है ना। एकमात्र ऐसा टेम्पल है जहाँ पे पुलिस जो है वो गार्ड देती है और एकमात्र ऐसा मंदिर भी है जो कि गर्भगृह में ना बनते हुए किचन में बना हुआ है, ठीक है। ये भी पॉइंट आप लोग या और बांधवगढ़ आप सभी को पता है बांधवगढ़ फोर्ट कहाँ है? उमरिया में है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क भी है। चलो आगे चलते हैं, बहुत ज्यादा फैक्ट्स इससे रिलेटेड बहुत फैक्ट्स मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, who among the following is the author of the book Gulamgiri? जल्दी से बता दो गुलामगिरी। चलो गुलामगिरी जो किताब है उसके ऑथर कौन है, है ना? भीमराव अंबेडकर, ईवी रामास्वामी, ज्योतिबा फुले या फिर राजा राम मोहन रॉय। आंसर आ चुका है Jyotiba Phule. Jyotiba Phule is the right answer. और ज्योतिबा फुले की वाइफ कौन थी? सावित्री बाई फुले। याद है कि नहीं आप लोगों को सावित्री बाई फुले? और सावित्री बाई फुले को फर्स्ट फीमेल टीचर माना जाता है इंडिया का, क्योंकि उन्होंने पढ़ाई लिखाई शुरू की थी, यस और नो। और सावित्री।
सावित्रीबाई फुले की मैं बात करूंगी और ज्योतिबा फुले की, तो इन्होंने नाइट स्कूल्स को भी चालू किया था, और फिर ऑर्फनेज होम को चालू किया था, है ना, बाल हत्या प्रतिबंधक गृह को इन्होंने चालू किया था। और जो बी आर अंबेडकर हैं, बी आर अंबेडकर जो हैं वो किससे इंस्पायर है? बी आर अंबेडकर जब छोटे थे तो उनके साथ काफ़ी सारी अनटचेबिलिटी, कास्ट डिस्टिंक्शंस हुए थे, जिसको वो स्कूल में जब देखते थे कि बाकी बच्चे बेंच पे बैठे हैं मुझे नीचे बिठाया, तो ये डिस्क्रिमिनेशन उनको अच्छा नहीं लगता था, है ना, उससे उनको बहुत इंफीरियर फील होता था। तो उन बी आर अंबेडकर के इंस्पिरेशन यही लोग हैं, यही दोनों हैं, इन्हीं दोनों से इंस्पायर होके ही जो है बी आर अंबेडकर ने अपनी कई सारी बुक्स को लिखा है और कई सारे इनिशिएटिव्स को लिया है। समझ में आ रहा है कि नहीं, है ना। कई सारे स्कूल्स को इन्होंने ओपन किया है, नाइट स्कूल्स को ओपन किया था, क्योंकि जो लोग दिन में नहीं पढ़ पा रहे हैं, फार्मर्स जो हैं जो दिन भर काम करते हैं, उनको मैं रात में पढ़ा पाऊँ। समझ में आ रहा है? बहुत महान थे सावित्रीबाई फुले, ज्योतिबा फुले, है ना। बेसिकली ये जो ज्योतिबा थे ये गोरे कम्युनिटी को बिलोंग बिलोंग करते थे। किस कम्युनिटी को करते थे? गोरे कम्युनिटी को। अब ये जो गोरे कम्युनिटी थी तो यहाँ पे क्या होता था, ये गोरे कम्युनिटी का काम होता था आ, माली वाला, जो फूलों को कलेक्ट करते हैं, फिर माला बनाते हैं, बंच बनाते हैं और बेचते हैं। तो ये फूलों का काम करते थे, इसीलिए इनके नाम के आगे फुले लग गया। क्या लग गया? फुले, फुले लग गया। समझ में आया कि नहीं? तो this is Jyotiba Phule and his wife Savitribai Phule. और भी स्टोरीज हैं बट वो मैं आपको आक्रोश बैच में सुनाऊंगी, पढ़ाऊंगी, अभी नहीं पढ़ा रही हूँ। ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा, आप सभी को पता है भाई। देन भीमराव अंबेडकर, इनके बारे में बताई दिया, ये इन्हीं को इंस्पिरेशन मानते हैं। राजा राम मोहन रॉय, आप सभी को पता है, father of modern Indian renaissance के नाम से इनको जाना जाता है। आत्मीय सभा इन्होंने स्थापित की थी 1815 में, ठीक है, 1815 में। फिर उसके बाद 1828 में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। फिर 1829 में इन्होंने सती को एबॉलिश किया था, सती प्रथा को खत्म किया था। किसकी मदद से? विलियम बेंटिक की मदद से। विलियम बेंटिक को बेनेवोलेंट गवर्नर जनरल के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि it was William Bentinck who who basically worked not acted. बाकी सब दिखावा करते थे, बट यहाँ पे जो विलियम बेंटिक है वो असल में काम किया करते थे। यस और नो, कई सारे काम उन्होंने किए हुए हैं। तो एक एक लिंक उठाओ तो कितनी सारी लिंक जो है वो चलती जाती चलती जाती है। यस और नो, तो ये आप लोग जो है याद रखोगे, इसका सही आंसर हो गया, सीधी सी बात है ज्योतिबा फुले। सिंपल सा आंसर है और इजी क्वेश्चन है, पेपर में पूछा जाता है। नेक्स्ट दूसरा आ गए हम यहाँ पे, choose the correct chronology of the following events. Following events की करेक्ट क्रोनोलॉजी जो है उसको चूज करनी है। हाँ जल्दी से बता दो।
Lucknow pact, establishment of Swaraj Dal, Jallianwala Bagh massacre and death of Bal Gangadhar Tilak. हाँ जल्दी से बता दो मुझे। बी आंसर आ गया है। चलो एक बार देख लेते हैं। लखनऊ पैक्ट आपका कब हुआ था? 1916 में हुआ था। यस और नो? 1916 में लखनऊ पैक्ट हुआ था, जिसमें आपकी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग है उसने कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया था, और साथ में ही जो कांग्रेस में डिवीजन हुआ था मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट में, वो लोग भी जुड़ गए थे। सेकंड एस्टैब्लिशमेंट ऑफ स्वराज दल, ये जो स्वराज दल है ये आपका 1924 में, 1924 में इसकी स्थापना हुई थी। किसने की स्थापना की थी इसकी? तो मोतीलाल नेहरू और आपके सी आर दास ने, है ना। जलियांवाला बाग हत्याकांड आपका 1919 में हुआ था, 13 अप्रैल 1919। बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु हुई थी अगस्त 1920 में, अगस्त 1920 में इनकी मृत्यु हो गई थी, है ना। जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को चालू कर रहे थे तभी इनकी मृत्यु हो जाती है। फिर इसलिए बाल गंगाधर तिलक फंड भी बनाया जाता है, और तभी महात्मा गांधी कहते हैं मेरा सबसे मजबूत बचाव चला गया, है ना। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई मेरा सबसे मजबूत बचाव चला गया किसने कहा था? तो महात्मा गांधी ने कहा था। अब ऑर्डर देख लेते हैं यहाँ पे, तो ऑर्डर सबसे पहले यहाँ पे क्या आ जाएगा? तो सबसे पहले आ जाएगा number 1 Lucknow pact, then उसके बाद आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, फिर आपका आ जाएगा 1 के बाद 3, 1 3 4 2 जो है इसका एकदम सही आंसर हो जाएगा। सिंपल सी बात थी, है ना। 1 3, अ, 4 2 जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल आप लोग सही कर रहे हो। I hope आप लोगों की तैयारी बढ़िया चल रही होगी। जिन बच्चों को मेंस भी लिखना था, जिन बच्चों को मेंस भी लिखना था, तो मेंस अगर लिखना भी था तो मेंस की डेट आगे बढ़ चुकी है। प्री आप लोग फिर से फोकस कर सकते हो, अच्छे से पढ़ सकते हो। और जिनका पहली बार प्रीलिम्स है तो वो बिल बढ़िया अच्छे तरीके से पढ़ें ताकि एक ही बार में उनका एग्जाम जो है वो निकल जाए। क्वेश्चंस कुछ ना कुछ ग्रुप में मैं जैसी फ्री होती हूँ वो डालती रहती हूँ, क्योंकि मुझे क-, कई सारा डिपार्टमेंट का भी अपना वर्क होता है, तो डिपार्टमेंट के वर्क के कारण अपने डिपार्टमेंट का वर्क करती हूँ, फिर आप लोगों की क्लासेस भी लेती हूँ, तो थोड़ा मेरे ऊपर बर्डन भी हो जाता है, है ना। तो चलो ठीक है, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, that, that I will manage. तो अच्छे से पढ़ाई करना है आप लोगों को, यही कह रही हूँ मैं। Which ruler of Orchha revolted against Aurangzeb, question next है। और ओरछा के किस शासक ने औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह किया था? जल्दी से बता दो क्या है इसका। चंपत राय, मेदिनी राय, मदन राय और वीर देव राय। सही आंसर क्या है इसका? Option number A Champat Rai. Samrat Ashok कह रहा है मैम बी, जितेंद्र कह रहे हैं डी, वीरदेव राय है कौन जितेंद्र, ये आपको मालूम है? ये नाम तो मैंने भी नहीं सुना। चलो इसका जो सही आंसर है that is Champat Rai. Champat Rai ने औरंगजेब के अगेंस्ट में रिवोल्ट किया था। फिर चंपत राय के बेटे आए थे राजा छत्रसाल, है ना, राजा छत्रसाल, जिन्हें बुंदेलखंड का शिवाजी कहते हैं। पेपर में पूछते हैं बुंदेलखंड का शिवाजी किसे कहते हैं? राजा छत्रसाल को कहते हैं। सबसे पहले तो जब औरंगजेब का दक्कन का अभियान चल रहा था ना, तो ये छत्रसाल उनके अभियान में औरंगजेब की मदद करने चले गए। फिर उसके बाद जब बाद में होश आया ना, तब इन्होंने क्या किया था, औरंगजेब के अगेंस्ट में इन्होंने लड़ाई की थी और एक एक करके सारे मुगल गवर्नर को इन्होंने दबोच के मार गिराया था। तो इन चंपत राय इसका सही आंसर है, ये ओरछा के राजा थे, है ना। उसके बाद मैं बात करूंगी मेदिनी राय। तो मेदिनी राय आपको पता है 1528 में इन्होंने आ, कौन सा युद्ध लड़ा था? बैटल ऑफ, कौन सा युद्ध था याद है कि नहीं है? बैटल ऑफ चंदेरी। इनकी वाइफ थी मणिमाला, उनकी भी बहुत अच्छी स्टोरी है। अब स्टोरी बताती रहूंगी तो फिर क्लास जो है वो खत्म नहीं होगी, प्रीलिम्स की क्लास है वो स्टोरी नहीं बता रही हूँ, है ना। बहुत बढ़िया स्टोरी है मणिमाला की। तो मेदिनी राय थे, 1528 बैटल ऑफ चंदेरी हुआ था। किसके साथ हुआ था? बाबर के साथ हुआ था। ये दोनों चीजें हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये तो फालतू के ऑप्शन दे दिए ऐसी कंफ्यूज करने के लिए। चलो चंदेरी अशोकनगर में, बिल्कुल, है ना। Next, who implemented the panchayat system in the Holkar state? Holkar साम्राज्य में पंचायत सिस्टम को किसने यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया था? खांडेराव होलकर या फिर तुकोजी राव होलकर या फिर मल्हार राव होलकर या फिर अहिल्याबाई होलकर? हाँ जल्दी से बताओ, what is the right option of this question? अभी तक आंसर नहीं आ रहा है। दीक्षा का आंसर आया बी, वेरी गुड दीक्षा। तुकोजी राव होलकर इसका सही आंसर है, क्योंकि तुकोजी राव होलकर बहुत बाद में बने थे, उस टाइम पे डेवलपमेंट काफी ज्यादा हो गया था, तो पंचायती सिस्टम इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था। और अगर मैं बात करूंगी इन तीनों की तो आपको पता होना चाहिए, मल्हार राव होलकर जो है वो होलकर साम्राज्य के फाउंडर हैं, है ना, संस्थापक हैं। और मल्हार राव के बेटे का ही नाम क्या था? खांडेराव होलकर, है ना। और खांडेराव होलकर की मृत्यु कैसे हुई थी? बैटल ऑफ कुंभेरी, कुंभेरी के युद्ध में जो है खांडेराव होलकर की मृत्यु हो गई थी। और खांडेराव की वाइफ का नाम क्या था? अहिल्याबाई होलकर। और ये वही अहिल्याबाई होलकर हैं जिन्होंने महेश्वर सिटी को स्टैब्लिश किया था, महेश्वर फोर्ट को बनवाया था, काशी विश्वनाथ टेम्पल को रेनोवेट किया था, सोमनाथ टेम्पल को रेनोवेट किया था, इवन बौद्ध के जो गया मंदिर है उसको रेनोवेट किया था। तो ये आपके अलग अलग फैक्ट्स हो जाएंगे किससे रिलेटेड, आपके होलकर डायनेस्टी से रिलेटेड। तो ये बाकी क्वेश्चंस, बाकी ऑप्शन को भी मतलब हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। बेसिकली इसका सही आंसर है तुकोजी राव होलकर, ठीक है।
चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछा है who wrote six one one K G book named Nartan Sarvasva. Nartan Sarvasva जो है इस बुक को किसने लिखा था ये पूछा गया है। तो आप लोग जल्दी से मुझे बता दो किसने लिखा था। नर्तन सर्वस्व, नर्तन सर्वस्व है, फटाफट बताएंगे। हाँ, आंसर आया कि नहीं? देखो इसका जो सही आंसर है ना वो है राजा चक्रधर सिंह। राजा चक्रधर सिंह है। और राजा चक्रधर सिंह जो है मैं आपको बता देती हूँ, ये बेसिकली रायगढ़ से थे और ये म्यूजिशियन थे, है ना, म्यूजिशियन थे, रायगढ़ से थे, म्यूजिशियन थे। और ऐसा बोला भी जाता है कि ये जो बुक है नर्तन सर्वस्व जो है इन्होंने लिखी थी, लेकिन आज इसको ना ब्रिक्ड कर दिया गया है, मतलब कि दीवारों में चून देते थे ना, मतलब आपने सुना होगा कि एक दीवार थी, ये बुक को रखा और इसके आजू बाजू ना दीवार उठा उठा दी उन्होंने, तो ये बुक हमें मिल नहीं पाई है। ऐसी स्टोरीज चलती है, लेकिन उस टाइम पे ये बुक बड़ी प्रिवेल करती थी राजा चक्रधर सिंह की, जिसका नाम था नर्तन सर्वस्व, है ना, जो कि इतनी केजी की बुक थी। ठीक है, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए, एक अच्छा इंपॉर्टेंट फैक्ट है एमपी से रिलेटेड, ये आपसे हो सकता है पेपर में पूछ ले। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन है, तैयार हो जाओ आगे बढ़ो, साहिबों को मार डालो, ये जो कथन है ये किस स्वतंत्रता सेनानी का था? The statement of which freedom fighter, get ready go ahead kill the Sahib, ये किसने दिया हुआ था? जल्दी से मुझे बता दो ये किसका स्टेटमेंट है? नवाब अली खान का, शहादत खान का, बख्तावर खान का या फिर फाजिल मोहम्मद खान का? किसने दिया हुआ था ये स्टेटमेंट?
तैयार हो जाओ, आगे बढ़ो, साहिबों को मार डालो, ये स्टेटमेंट किसका दिया हुआ है? बी, बी घनश्याम, बिल्कुल सही घनश्याम है। शहादत खां जो इसका सही आंसर है। शहादत खां जो है वो कहाँ से एसोसिएटेड थे? तो हमारे इंदौर से एसोसिएटेड है भाई। इंदौर में इनकी, इंदौर से इन्होंने लड़ाई की थी। 1857 के रिवोल्ट में इनका इंपॉर्टेंट योगदान रहा है। 1857 रिवोल्ट खुद में अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को पता होना चाहिए। और इंटरव्यू में ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि भाई शहादत खां की समाधि कहाँ है, तो ये क्वेश्चन इसलिए भी पूछते हैं क्योंकि जो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग है, पीएससी ऑफिस है, पीएससी ऑफिस के सामने ही शहादत खां की समाधि बनी हुई है। किसकी समाधि बनी है? शहादत खां की समाधि बनी है। तो इसीलिए लोग जब वहाँ पे इंटरव्यू देने जाते हैं तो पूछ लेते कि भाई जो सामने समाधि बनी हुई है वो किसकी समाधि है, तो वो शहादत खां की है जो कि इंदौर से थे। 1857 रिवोल्ट में इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल इन्होंने प्ले किया था, ठीक है। और इन्होंने ही ये स्टेटमेंट दिया था कि तैयार हो जाओ, आगे बढ़ो और साहिबों को मार डालो। समझ में आया कि नहीं? चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, who had established the state of Baghel due to which the name of the dialect spoken here became Bagheli, है ना। मतलब यहाँ पूछा गया है कि बघेल राज्य की स्थापना किसने की थी जिससे यहाँ पर बोली जाने वाली बोली का नाम बघेली हो गया। मतलब जनरली जैसे कि आप वहां चले जाओगे बुंदेलखंड में तो वहां पे बुंदेली बोली जाती है, यस और नो। मालवा में मालवी बोली जाती है। किस राजा के नाम से वहां की लैंग्वेज का नाम बघेली हो गया? तो इसका सही आंसर मैं बता देती हूँ, इसका सही आंसर है व्याघ्रदेव। क्या है इसका सही आंसर है? व्याघ्रदेव जो है इसका सही आंसर है। सीधा सा क्वेश्चन था, ज्यादा कुछ इसमें डिप्लोमेटिक था ही नहीं कि आप कंफ्यूज हो जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, by what name did the prince of Delhi Humayun ruled in Mandsaur? यहाँ पे पूछा दिल्ली का शहजादा हुमायूं ने मंदसौर में किस नाम से शासन किया था? जल्दी से बता दो। नहीं भाई, फिरोज शाह इसका सही आंसर है। Firoz Shah is the right answer. ये एमपी के history के क्वेश्चंस हैं जो कि आप कह सकते हो कि इंडिया लेवल पे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैंने कुछ कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे ऐसे भी डाल दिए। समझ में आया कि नहीं? चलो next question, which freedom fighter is not related to Seoni jail? Seoni jail से यहाँ पे कौन सा फ्रीडम फाइटर एसोसिएटेड नहीं है? विनोबा भावे, द्वारिका प्रसाद, सुभाष चंद्र बोस या फिर महात्मा गांधी? जल्दी से बता दो। सिवनी जेल से एसोसिएटेड नहीं है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एमपी के पर्सपेक्टिव से। डी महात्मा गांधी कह रहे हैं। क्या आंसर होगा इसका सही आंसर?
बिल्कुल, इसका जो सही आंसर है that is Mahatma Gandhi. Vinoba Bhave associated थे। विनोबा भावे आप सभी को पता है कि इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है ना। द्वारिका प्रसाद भी एसोसिएटेड थे। सुभाष चंद्र बोस ऐसे पर्सन थे जिन्होंने 1945 में महात्मा गांधी को किसका टाइटल दिया था? 1945 में किसका टाइटल दिया था? किसका टाइटल दिया हुआ था? तो फादर ऑफ द नेशन का, राष्ट्रपिता कहकर इन्होंने ही तो पुकारा था, इसलिए ये यहाँ पे क्या हो जाते हैं आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है 1920 में जो कसाई खाना आंदोलन चला था सागर के रतौना, ये रतौना है, ये किसने लीड किया था? किसने लीड किया था? इंपॉर्टेंट है, अभी बता रही हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कसाई खाना आंदोलन करके ना सीधे थ्री मार्कर में मेंस में पूछ लेते हैं। तो किस ईयर में हुआ था? 1920 में हुआ था, ये याद रखना है। कहाँ पे हुआ था? रतौना सागर में हुआ था। अब इसके लीडर कौन थे ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है एमपी के पर्सपेक्टिव से, हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से मुझे बता दो। दिव्या मालवीय कह रही है गुड इवनिंग मैम। मैम आप एक साथ दोनों काम कैसे कर लेते हो? करना पड़ता है। <laughs> चलो बताओ। द्वारिका प्रसाद, माखनलाल चतुर्वेदी, प्रभाकर डुंडीराज और अब्दुल जब्बार खान। बिल्कुल इसका गलत आंसर दिया है सम्राट अशोक ने, डी नहीं है, इसका सही आंसर है माखनलाल चतुर्वेदी। माखनलाल चतुर्वेदी इसका सही आंसर है। माखनलाल चतुर्वेदी ने ही यहाँ पे क्या किया हुआ था 1920 में कसाई खाना आंदोलन, बेसिकली गाय जो होती है काऊ को मार रहे थे, स्लॉटरिंग ऑफ काउज हो रही थी बहुत ज्यादा, तो उन स्लॉटरिंग ऑफ काउज को रोकने के लिए इस मूवमेंट को चलाया गया था जिसका नाम है कसाई खाना आंदोलन। 1920 में इसको शुरू किया गया था, सागर के रतौना में हुआ था और शुरू किया गया था किसको, किसने? माखनलाल चतुर्वेदी ने। माखनलाल चतुर्वेदी आप सभी को पता है एक राइटर है, काफी सारी बुक्स जो हैं उन्होंने लिखी हुई हैं, है ना। चलो नेक्स्ट है यहाँ पे हिंदुस्तानी लाल सेना जो है वो किसने बनाई थी 1939 में? 1939 में हिंदुस्तानी लाल सेना किसने बनाई थी? मगनलाल बागड़ी, गंगाधर चिन्निसा, अब्दुल अजीज या फिर प्रभाकर डुंडीराज। जो मुझे जल्दी से बता दो कि इसको किसने बनाई हुई थी। सी बिल्कुल मगन लाल बागड़ी इसका सही आंसर है। कई सारे बच्चों की एमपी भी काफी स्ट्रांग है, हालांकि यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने आपको ये क्वेश्चन यहाँ पे दे दिया है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफी बड़ा सा क्वेश्चन आ गया है बट इंपॉर्टेंट है। One of those who invited Babur to attack India, Alam Khan कौन थे? देखो बाबर जो, बाबर ने जब इंडिया पे अटैक किया हुआ था तो आप सभी को पता है भाई, जब बाबर ने अटैक किया हुआ था तो उनको इब्राहिम लोधी ने बुलाया था, याद है कि नहीं? बट इब्राहिम लोधी के साथ यहाँ पे आलम खान भी थे। तो ये पूछा गया है कि भाई आलम खान कौन थे जिन्होंने बाबर को इनवाइट किया था इंडिया के ऊपर अटैक करने के लिए।
तो इसका आंसर मैं आपको बता दे रही हूँ, आलम खां कोई और नहीं थे बल्कि he was related to Ibrahim Lodi. Ibrahim Lodi से इनका संबंध था, ये रिलेटिव थे। और ये जो थे ये भी चाहते थे, क्या चाहते थे कि दिल्ली के राज सिंहासन के ये भी दावेदार थे। समझ में आ रहा है कि नहीं? इसलिए यहाँ पे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमेशा आप ये पढ़ते हो कि बाबर जब आए थे, पानीपत का पहला युद्ध हुआ था 1526 में, तो यहाँ पे जब बाबर आए हुए थे तो इब्राहिम लोदी के साथ यहाँ पे दूसरा कौन था आपका, तो ये आपको पता होना चाहिए, आलम, आलम खान थे। समझ में आया कि नहीं? बाकी ऑप्शन यहाँ पे गलत है। नेक्स्ट दूसरा है यहाँ पे, the map of which building made by Akbar is like Buddhist vihara. यहाँ पे पूछा गया है कि भाई इनमें से आपको बताना है बेसिकली कि अकबर द्वारा, अकबर ने वै, वै, वैसे तो बहुत सारी चीजें बनाई हैं, यस और नो, लेकिन अकबर द्वारा बनाई हुई इनमें से कौन सी बिल्डिंग है जो कि बुद्धिस्ट विहार जैसी दिखती है? बुलंद दरवाजा, जोधाबाई का पैलेस, दीवाने खास, पंचमहल। हाँ, बी बी, एक ने बी बोला तो सब बी बोलेंगे, एक कुएं में कूदेगा तो सब कुएं में कूद जाएंगे, ऐसा है क्या? हाँ, बी क्यों आंसर होगा? बी अननेसेसरी, आप लोग बी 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 क्यों यहाँ पे टाइप करते जा रहे हो? The map of which building made by Akbar is like Buddhist vihara. Buddhist vihara की जैसे कौन सी है? तो ये पंचमहल है भाई, पंचमहल है, पिरामिड शेप की बनी हुई है, पिरामिड, पिरामिड शेप से जनरली इसका शेप कैसा है? पिरामिड टाइप का शेप है। ए है जितेंद्र, जितेंद्र भीड़ से अलग चलता है, वो सब भीड़ में नहीं चलता है, यस और नो। देवेंद्र भी, तो पंचमहल जो है इसका सही आंसर है। जोधाबाई पैलेस, बुलंद दरवाजा, फतेहपुर सीकरी, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन बुद्धिस्ट विहार की जैसे किस इस बिल्डिंग का स्ट्रक्चर है, तो that is Panch Mahal. समझ में आया कि नहीं? पंचमहल है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, आपको बताना है दारा शिकोह से रिलेटेड इसमें से आ, कौन सा स्टेटमेंट गलत है। पहला स्टेटमेंट है उपनिषदों, उपनिषदों का फारसी में अनुवाद शाहजहां के शासनकाल में शहजादे दारा शिकोह ने सिर ए अकबर शीर्षक के तहत किया हुआ था। तो ये बिल्कुल सही बात है। दारा शिकोह की अगर मैं बात करूंगी तो ये जो मैंने सिलसिले बताए थे सूफी के, उसमें से एक सिलसिला था जिसका नाम है कादरी सिलसिला। कादरी सिलसिला जो है उस, उससे दारा शिकोह बिलोंग करते थे और दारा शिकोह बहुत ज़्यादा लीनियंट मुस्लिम रूलर थे। अगर आप इमेजिन करो कि भाई औरंगजेब की जगह अगर दारा शिकोह कभी मुगल बादशाह हुआ करते तो आज भारत की तस्वीर कुछ और ही होती। लेकिन दारा शिकोह इसलिए अलग होती क्योंकि दारा शिकोह टॉलरेंट थे हिंदूज की तरफ, वो इतनी आ, मारा पीटी इन सब चीज़ों में जो बिलीव है वो नहीं किया करते थे। तो उपनिषदों का फारसी में अनुवाद जो है आ, वो सिर ए अकबर नाम से किया था और दारा शिकोह ने, ये सही बात है। और सिर ए अकबर याद रख लो, प्रीलिम्स में पूछेगा कि दारा शिकोह ने उपनिषदों का ट्रांसलेशन किस नाम से किया था, तो सिर ए अकबर नाम से किया था, सिर ए अकबर, ये लाइन सही है। नेक्स्ट, it has translated 52, लगभग बावन उपनिषदों का ट्रांसलेशन किया था इनने, ये भी सही बात है, किया था, तो ये भी पॉइंट आपका सही हो गया। नेक्स्ट है यहाँ पे for his tolerance and generosity Lane Pole ने इनको लिटिल अकबर का नाम दिया है। लेन पोल एक बहुत बड़े हिस्टोरियन है, इन्होंने uh, इन्होंने दारा शिकोह की जनरोसिटी के कारण इनको नाम दिया था लिटिल अकबर का। ये लाइन भी बिल्कुल सही है, है ना। अब फोर्थ, यहाँ पे he was given the title of Sikandar e Sani, गलत है। सिकंदर ए सानी का जो टाइटल है वो अलाउद्दीन खिलजी ने लिया था, जो कि खिलजी डायनेस्टी के थे। तो ये वाला आपका जो ऑप्शन नंबर डी है वो यहाँ पे सही हो जाएगा, क्योंकि सिकंदर ए सानी का जो टाइटल है वो किसने लिया था यहाँ पे, अलाउद्दीन खिलजी ने। तो इस वाले पॉइंट से आपके कितने सारे फैक्ट कवर हो गए। पूछ लेगा कि दारा शिकोह ने कितने उपनिषदों का ट्रांसलेशन किया, तो भाई 52 का किया है। लिटिल अकबर किसने बोला है दारा शिकोह को, तो लेन पोल ने बोला है। या लिटिल अकबर जो है लेन पोल ने किसको बोला है, तो आंसर हो जाएगा दारा शिकोह को बोला है। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये सारे के सारे इस वाले टॉपिक से कितने सारे आपके प्रीलिम्स पॉइंटर निकल के आ गए, ये आपका काम है, आप ढूंढें और उसको याद करें। Getting the point? Moving forward, next question, who gifted the famous Kohinoor diamond to Shahjahan? Shahjahan को ये जो फेमस कोहिनूर का जो हीरा है वो किसने दिया था, बता दो जल्दी से। औरंगजेब, मुराद, मीर जुमला या फिर अबुल हसन? ए, औरंगजेब ने दिया था। हाँ, शाहजहां को औरंगजेब ने दिया था। औरंगजेब कहां से लाके दे देगा, कुछ भी बोलते हो आप लोग। इसका सही आंसर है Mir Jumla. Option number C is the right answer. एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद रख लेंगे, ठीक है। कई बार वनडे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा भी गया कि भाई कोहिनूर डायमंड शाहजहां के पास कहां से आया था, समझ गए कि नहीं समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, औरंगजेब ने जोधपुर के शासक जसवंत सिंह को 1658 ईस्वी में धर्मत के युद्ध में पराजित किया था। धर्मत किस राज्य में स्थित है?
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, शाहजहां के मरने के बाद औरंगजेब और औरंगजेब के जो भाई थे मुराद बख्श, है ना, दारा शिकोह, शाह शुजा, इन चारों के बीच में वॉर ऑफ सक्सेशन चल रहा था। इस वॉर ऑफ सक्सेशन में एक वॉर था बैटल ऑफ धर्मत, धर्मत का युद्ध। तो पूछा गया कि भाई धर्मत का युद्ध कहाँ हुआ था? बिल्कुल इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में उज्जैन के पास है धर्मत, और धर्मत का युद्ध हुआ था किसके बीच में? दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में, जिसमें औरंगजेब ने जोधपुर के जो शासक हैं जसवंत सिंह, उनको मार दिया था, क्योंकि जसवंत सिंह जो है वो दारा शिकोह के दोस्त हुआ करते थे। समझ में आया कि नहीं? तो इसका जो सही आंसर है that is Ujjain, sorry that is Madhya Pradesh, Ujjain के पास है धर्मत, है ना। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है who was Abdul Hamid Lahori with reference to the history of India. Abdul Hamid Lahori कौन है? एक मिलिट्री कमांडर है क्या? अकबर के शासनकाल में एक महत्वपूर्ण सैन्य कमांडर थे, या फिर शाहजहां का शासन, शाहजहां के शासन का एक राजकीय इतिहास, इतिहासकार थे, हिस्टोरियन थे क्या शाह, शाहजहां के रूल में, या औरंगजेब का एक महत्वपूर्ण सामंत और विश्वास पात्र थे, औरंगजेब के काल में थे, या मोहम्मद शाह के शासनकाल में एक इतिहासकार तथा कवि थे। तो आप जल्दी से मुझे बता दो इसका सही आंसर क्या है। यस, डी, डी कैसे हो गया? डी ऑप्शन गलत है। अब तीन बचे हुए हैं, जल्दी से बताओ सही क्या होगा। सी ऑप्शन भी गलत है, औरंगजेब के टाइम पीरियड में नहीं थे। इसका जो सही आंसर है वो है शाहजहां। शाहजहां के शासनकाल में अब्दुल हामिद ला-, लाहौरी बहुत फेमस इतिहासकार हैं। इनकी बुक का नाम है पादशाह नामा। पादशाह नामा, इसी को बादशाह नामा के नाम से भी जाना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट बुक है बादशाह नामा, जो कि अब्दुल हामिद लाहौरी द्वारा लिखित है और उसमें शाहजहां के, अ, रेन के बारे में बताया गया, शाहजहां के जो टाइम पीरियड था, उन्होंने जो रूल किया था उसके बारे में बताया गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। समझ में आया कि नहीं? इसलिए ये बुक इंपॉर्टेंट है। पादशाह नामा, बादशाह नामा किसने लिखी तो पूछ लेंगे अब्दुल हामिद लाहौरी ने। या पादशाह नामा में किसके शासनकाल के बारे में जानकारी मिलती है तो ये कहाँ गए हमारे शाहजहां के बारे में मिलती है। ये वही शाहजहां है जिन्होंने ताजमहल को बनवाया था, जिन्होंने दिल्ली का, दिल्ली का रेड फोर्ट बनाया था, यस और नो। और उसके सामने जो बड़ी सी मस्जिद है जामा मस्जिद, वो भी इनने ही बनवाई थी। गोल्डन टाइम, गोल्डन पीरियड बोलते हैं मुगल्स का शाहजहां के टाइम पीरियड में। क्यों? काफी ज्यादा कंस्ट्रक्शन हुए हैं और वो कंस्ट्रक्शन ऐसा नहीं कि तभी फेमस थे, आज वर्ल्ड यूनेस्को हेरिटेज साइट में सम्मिलित है, जिसे दूर दूर से लोग देखने के लिए जाते हैं।
नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन है, the greatness of Guru Gobind Singh lies in that. Guru Gobind Singh की महानता निहित में से किसमें थी? सबसे पहले उन्होंने सिखों की सैनिक व्यवस्था का गठन किया, वह सिख राज्य के संस्थापक थे, तो ये तो गलत हो गया ना, सिख राज्य के संस्थापक थोड़ी थे। देन उन्होंने सिखों को शांतिप्रिय लोग बनाया, ये भी गलत है। उन्होंने औरंगजेब को पराजित किया, ये भी गलत है। औरंगजेब ने किसको किसको मारा था? ये क्वेश्चन प्री में पूछा जाता है। गुरु तेग बहादुर, गुरु गुरु तेग बहादुर को एग्जीक्यूट किया था, मारा था औरंगजेब ने, है ना। तो गुरु गोविंद सिंह की महानता किसमें है कि इन्होंने सैनिक व्यवस्था को शुरू किया था, जिसे हम खालसा पंथ के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? खालसा पंथ। <coughs> साथ में ये जो गुरु गोविंद सिंह हैं, इन्होंने कहा था कि आपको पांच चीजें रखनी है। कौन कौन सी पांच चीजें रखनी है? केश, कंगा, कच्छा, कड़ा और लास्ट कौन सी बची आपकी? किरपान, दैट इज वो कटार टाइप की, चाकू टाइप का। ये पांचों चीजें रखनी है। तो सिखों की ये जो पांच चीज हैं ये किसने बताई थी? तो again the answer is Guru Gobind Singh. फिर जो गुरु गो जो आ, सिखों में जो दस गुरु हुए थे, तो दस गुरु के बाद ग्यारहवां गुरु क्यों नहीं हुआ? इसीलिए नहीं हुआ क्योंकि जो दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, कौन से गुरु थे? दसवें। तो ये जो दसवें गुरु गोविंद सिंह थे, इन्होंने गुरु की उपाधि को गुरु ग्रंथ साहिब में ट्रांसफर कर दी थी। समझ में आया कि नहीं? तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Next question, next, which one of the following British company was given the first authorization letter to business in India? निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश कंपनी में से किसे भारत में व्यापार करने की पहली अधिकार पत्रता जो है वो प्राप्त हुई थी? Levant company, East India company, the English company trading to the East Indies या ऑस्टेंड कंपनी? जल्दी बता दो। मुझे पता है इसका आंसर आप सब गलत देने वाले हो, मुझे पक्का यकीन है इसका तो आंसर आप लोग गलत ही देने वाले हो। बी, हाँ देखा, बी, यही तो नहीं, यही तो गलत है। देखो ईस्ट, यहाँ पे अगर मैं बात करूंगी तो 1600 में क्वीन एलिजाबेथ ने ईस्ट इंडिया कंपनी को चार्टर दिया था कि जाओ ईस्ट में ट्रेड करो, तो उन्हें ये चार्टर दिया था सी रूट के थ्रू कि तुम सी रूट के थ्रू जाओ। लेकिन इससे पहले भी एक और कंपनी थी जिसे परमिशन मिली थी, उसका नाम है लेवेंट कंपनी। लेवेंट कंपनी इसका सही आंसर है। और लेवेंट कंपनी को परमिशन दी थी कि तुम बिजनेस करने जाओ थ्रू लैंड रूट। समझ में आया कि नहीं? लेकिन ये उतनी सक्सेसफुल हो नहीं पाई थी और ये आ नहीं पाई थी, इसीलिए हम ईस्ट इंडिया कंपनी को पढ़ते हैं। समझ में आया कि नहीं? तो इसीलिए इसका आंसर है लेवेंट कंपनी। ये जो क्वेश्चन है बहुत ही कम लोगों को पता होता है, इसको आप लोग नोट डाउन करेंगे। Next, who is considered as the father of diarchy? Lord Clive, Hector Munro, Lord Macaulay या सर लायनल कर्टिस? जल्दी से बता दो।
हाँ, इसका आंसर बता दो, क्या आंसर सही होगा? Lord Clive, Hector Munro, Lord Macaulay या सर लायनल कर्टिस? हाँ, आंसर आ गया। लॉर्ड मैकाउले क्यों आएगा? लॉर्ड मैकाउले आंसर क्यों दे रहे हो आप लोग? देखो सबसे पहले तो यहाँ पे अगर मैं बात करूंगी भाई डायरकी की, तो आप सभी को पता है बहुत अच्छे से डायरकी कब इंट्रोड्यूस हुई थी। आप लोगों को पता है 1909 में क्या इंट्रोड्यूस हुआ था? सेपरेट इलेक्टोरेट, याद है कि नहीं? सेपरेट इलेक्टोरेट यूज हुआ था। और अगर मैं बात करूंगी 1919 की, 1919 की, तो 1919 में क्या इंट्रोड्यूस हुआ था आपका? डायरकी इंट्रोड्यूस हुआ था। डायरकी मतलब कि, और कहाँ इंट्रोड्यूस हुआ था? तो प्रोविंसेस में इंट्रोड्यूस हुआ था। और पूछेंगे कि डायरकी सिस्टम सेंटर में कब इंट्रोड्यूस हुआ था? तो 1935 में इंट्रोड्यूस हुआ था। मैम डायरकी सिस्टम होता क्या है? तो यहाँ पे जो आपके सब्जेक्ट है उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिए जाते हैं। एक का नाम रख दिया जाता है रिजर्व्ड सब्जेक्ट, रिजर्व, और दूसरे का नाम यहाँ पे रख दिया जाता है ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट। क्या रख दिया जाता है भाई? Transferred subject. तो ये जो डायरकी सिस्टम है ये 1919 में हुई है, तो लॉर्ड क्लाइव तो पहले ही चले गए थे 1919 के, तो ये कट हो जाएगा। हेक्टर मुनरो जो है ये भी कट हो जाएगा। लॉर्ड मैकाउले तो बहुत पहले आए हुए थे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सर लायनल कर्टिस। तो अगर आपको याद भी नहीं है तो एलिमिनेट करके आप सही ऑप्शन तक पहुंच सकते हो। मैं आपको करके बताती हूँ कि आप सही ऑप्शन तक दूसरे तरीके से कैसे कर सकते हो जब आपको पहले का आंसर नहीं पता है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, father of dyarchy Lionel Curtis is the right answer. समझ में आया कि नहीं? नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first Maratha chieftain to accept the subsidiary treaty of the Lord Wellesley. Lord Wellesley के सब्सिडरी अलायंस आपको पता ही है, लेकिन मराठा का ऐसा कौन सा पहला चीफटेन था जिन्होंने सब्सिडरी अलायंस पे साइन किया था, वो बताना। पेशवा बाजीराव टू, रघुजी भोसले, दौलत राव सिंधिया या फिर नन ऑफ द अबव। हाँ जल्दी से बताओ, पेशवा बाजीराव टू, रघुजी भोसले, दौलत राव सिंधिया या none of the above. Peshwa Bajirao two इसका सही आंसर है। आप लोग I don't know why इतना टाइम क्यों ले रहे हो। पेशवा राजी बाजीराव टू सबसे बेवकूफ बाजीराव था, इसी की वजह से आप देखोगे एंग्लो मराठा वॉर शुरू हो गया था। इस टाइम में कंटेम्प्रेरी कौन चल रहा था? कंटेम्प्रेरी चल रहे थे इनके सिंधिया डायनेस्टी में दौलत राव सिंधिया, है ना, और होलकर में चल रहे थे यशवंत राव होलकर। और यशवंत राव होलकर के नेम फेम के कारण खुद पेशवा होने के बावजूद भी ये एक सिर्फ मतलब बेसिकली दूसरे ब्रांच के उससे जलने लगते हैं, बल्कि यशवंत राव होलकर तो सिर्फ एक किंग था, वो कोई पेशवा तो था नहीं। तो पेशवा जो बाजीराव हैं वो इससे जलने लगते हैं और इनका जो भाई रहता है, है ना, इनके भाई को वो हाथू हाथी के पैरों के तले कुचलवा के मरा मरवा देते हैं, फिर ये इनके ऊपर अटैक करने लगते हैं। तो खुद के ही बीच में, मतलब कि खुद घर के ही लोगों के बीच में जो लड़ाई करने का काम होता है एक जेलेसी के कारण, वो ये बाजीराव टू करवाते हैं। फिर जैसे ही इनके ऊपर अटैक करते हैं ये डर डर के धीरे धीरे भागते हैं ब्रिटिशर्स के पास, अंग्रेजों से मदद लेते हैं कि हमारे अपने लोगों ने हमारे ऊपर अटैक कर दिया है, आप हमारी मदद कर दो। और इस तरीके से युद्ध छिड़ जाता है एंग्लो मराठा वॉर, इंग्लिश और मराठों के बीच में। समझ में आया कि नहीं? तो ये जो काम है ना सब्सिडरी अलायंस पे किसने किया था, तो ये इसी बेवकूफ बाजीराव टू ने किया था। समझ गए कि नहीं? तो इसका जो सही आंसर है that is Peshwa Bajirao two. Okay, now the last question, आज का जो लास्ट क्वेश्चन है इसका आंसर आप लोग बताएंगे कि किस गवर्नर जनरल ने मैसूर स्टेट के एडमिनिस्ट्रेशन को मिसरूल कहकर जो है हड़प लिया था। यहाँ पे लिखा है कि कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था? Lord Wellesley, Lord Hastings, Lord William Bentinck या फिर यहाँ पे लॉर्ड हार्डिंज। जल्दी से बता दो। सत्यम शुक्ला कह रहे हैं ma'am you are so beautiful, thank you. चलो जल्दी से मुझे आगे बता दो, लॉर्ड वेलेस्ली, लॉर्ड हेस्टिंग्स या लॉर्ड विलियम बेंटिक या फिर लॉर्ड हार्डिंज। मैसूर स्टेट को ले लिया था, मैसूर स्टेट की बात हो रही है। आंसर आ चुका है लॉर्ड विलियम बेंटिक। बिल्कुल लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है सही आंसर है। लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में आपको बता ही चुकी हूँ, बेनेवलेंट गवर्नर जनरल के नाम से इनको जाना जाता है, बेनेवलेंट गवर्नर जनरल, ये आप लोगों को याद रखना है, है ना। और लॉर्ड वेलेस्ली आप सभी को पता है सब्सिडरी अलायंस के लिए फेमस है, इन्होंने सब्सिडरी अलायंस को लेके आए थे। लॉर्ड हार्डिंज के टाइम पे क्या हुआ था आपका, तो उन्नीस सौ ग्यारह, 1911 का जो दिल्ली दरबार लगा था वो इन्हीं के टाइम पे लगा था। और लॉर्ड हेस्टिंग्स के टाइम पे आपका थर्ड एंग्लो मराठा वॉर हुआ था। ये पूछते हैं पेपर में कि थर्ड एंग्लो मराठा वॉर किसके टाइम पीरियड पे हुआ था, तो वो किसके टाइम पीरियड पे हुआ था, लॉर्ड हेस्टिंग्स के टाइम पीरियड में हुआ था। विलियम बेंटिक ने सती प्रथा को भी किया था, ये ऑलरेडी मैं आपको क्लास में मतलब इसके पहले वाले उसमें बता ही चुकी हूँ, है ना। तो I hope आपको यहाँ यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो आज के सेशन में हमने बहुत सारे क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है। इसी तरीके की लाइव क्लास जो है आपके लिए आगे चलती रहेगी और हम लगभग बहुत सारे क्वेश्चंस को आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के पहले डिस्कस कर लेंगे। I hope आज की क्लास में आपको मजा आया होगा। हर क्वेश्चन को मैंने बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया है, सारे ऑप्शंस को समझाते हुए, स्टोरीज को बताते हुए।
ताकि आप लोग जो है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में एलिमिनेट कर पाओ, सही ऑप्शंस तक पहुंच पाओ। इसी तरीके के सेशन से हमेशा जुड़े रहिए ताकि आपकी जो प्रैक्टिस है वो बनती रहे और आपका जो पूल ऑफ नॉलेज है वो वाइड होता रहे। So thank you everyone, thank you very much and all the very best for your examination. Thank you very much.